राजा रवी चंद्र वर्मा एक शरीफ और नेक दिल इनसान थे कारोबार लोगों को रोजगार देने के लिए करते थे राजा साहब अपनी तीनों बेहनों को बहुत मानते थे उन बेहनों के खुशकिसमत शोहर ये तीनों है राजा साहब को महबबत थी अपनी तीनों बेहनों से और इनकी नजर थी राजा साहब की दौलत पर और ये हैं राजा सहाब के साले साहाब भुलकड है लेकिन नेग दिल है राजा सहाब की मौत के बाद अब सब की नजर है उनके वारिस पर भगत सेट, मकार और कमीना इनसान पहले सुपारे लिया करता था, अब कारोबार करता है निलामी शुरू करें किंग कंस्रेक्शन से अभी तक कोई नहीं है जनाब राजा तो मर गया है अब उसकी कंपनी में बचाई कौन है राजा के बड़े साहब जादे हैं यह पिद्धी कारोबार में हमसे क्या मुकबला करेगा जी जनाब बोली शुरू करो सरकारी बोली है दस लाग दस लाग दस अजार पचास लाग बगद कंस्रक्शन की फाइनल बोली है दो करोड एक लाग एक मिनट किंग कारोबार में कदम रखते ही तुम हर गए बेटा माफ करना अभी तुम बच्चे हो यह बाजी हमने जीती है समझे नहीं क्या जिस जमीन की कीमत पचास लाग रुपे भी नहीं है उसकी कीमत हमने बढ़ा कर पूरे दो करोड करवा दी है मजदूरों का डेड़ करोड का फायदा हुआ गिंग हमेशा हाकिम नहीं होता है रहबर भी होता है जमीन मुबारक हो जीजा वर्ण टू थी फो इस विसे कोई एक होगा येई हम जीत गए हम जीत गए हम जीत गए जीते तो छोटे तो बड़े को मुबारक बात क्यों चोटे को जीताने के लिए खुद हार गया जीतने वाला नहीं जीताने वाला सच्चा कींग होता है पर पर बरोसा करके चाब या दी और इनोंने हमें ही चुणा लगा दिया पर ऐसा क्यों किया इनोंने साले साथ के साल गिरा के अरके पर हमने मजदूरों का बोनस तीजूरी में रखा था इसका कहना कि सून केस काइब हो गया है मालिक मालिक हमने पैसे नहीं चुराय सच करहें आप चली जाएए चोटे मालिक आप यहां पर यकीन करते कहाना आप जा सकते हैं तुमसे जाने के लिए लिए लहाना चल निकाल है केशव जी बेकसूर है मैं यह पता था आप लोगों पर नजर हमारी पहले से थी सोचा था कि साले साब के मौत के बाद सब कुछ हमारे कब्से में होगा लेकिन यह पित्दा हमारे रास्ते का रोडा बनता जा रहा है अगर रोडा रास्ते में आ जाए तो क्या करना चाहिए वो तो आप करते होंगे तो आप क्या करेंगे रोडा को ही हटा देते हैं भाई पैदाइश के बाद से ही मेरे बड़े बिटे के साथ दो तीन सालों में कोई न कोई हाथसा जरूर होता है हमने उसके कुंडली देखने के लिए ही आपको बुला है पंडिची इस कुंडली व कुछ खत्रा भी है बेटी, सन 2012 में इनकी जान को खत्रा है, बहुत ही बड़ा खत्रा, अगर वो हाथ सकल जाए, तो इन्हें घबराने की कोई जरुद नहीं, इनकी उम्र बहुत ही लंबी होगी. उन खत्रनाख हाथसों से बचने के लिए, कोई तो उपाय होगा ना पंटिची? हम तो अपनी तरफ से पूरी मुम्किन कोशिश करेंगे बेटी, बाकिस सब भगवान के हाथ में आया है. यह सब कैसे हुआ, इस बार कॉंट्रेक्ट पक का हमें ही मिलेगा, लेकिन किंग बहुत मस्बूत है, क्या कर लेगा किंग, हमने सब को खरी लिया है, मूर्ती का फोर, आब बोल मूर्ती. सारी सार, एक बुरी खबर है, किंग हमारे हाथों से बच गया है. क्या हुआ भाबाई? फिर से किंग जीत गया, फिर से वो जीत गया, मैं उस किंग को बख्षूँगा नहीं. मैं उस किंग के सुपारी दूँगा, अब वो नहीं बचेगा, आई विल किल यू किंग, आई विल किल, आई विल किल, तो सिर्फ किंगी क्यों, मैं उसका पूरा खान्दान मिटा दूँगा. हेलो, हेलो, हेलो भाईजान, अगर आप हमें एरपोर्ट तक छोड़ने आएंगे न, तो ही हम लंडन की फ्लाइट पकड़ेंगे, वरना आप तो हमारी फितर से वाकिफ है, जल्दी एरपोर्ट पहुंचे. लोग मुझे चिट्टू कहते हैं, काला चिट्टू, ये है मेरा कारोबार, और असली कारोबार है, सुपारी लेकर काम तमाम करना, आज मुझे तुम्हारी सुपारी मिली है, मतब तुम्हारा काम तमाम, डर गया क्या? हमारी छोड़े हैं, हमारे खांदार में डर के लिए जड़ ही नहीं है, पता है क्यों, हर को ही ना दिखने वाले भगवान पर यकिन करता है, लेकिन हम दिखने वाले भगवान पर यकिन करते हैं, दिखने वाले भगवान? मतलब कैंग, चलो देखते हैं, तुम्हारा कौन है रे तू? केंग आज तक तुम्हारा सिब नाम ही सुना था आज मुलकात भी हो गई इतना समझ ले कि मैं वो आग हो जो उजाला कर सकता है और जला कर राग भी कर सकता है मेरे अड़े पे आके मुझे धम का रहा है कुछ अंदाजा भी है इस माकत का क्या अंजाम होगा तुम्हारे इस सामने तुम्हारे भाई की मौँ मेरे भाई को तुम मेंसे जो भी छुएगा वो अपनी मौत का खुद सिम्मेतार होगा आसमा ले आसमा खुद एंल चलोट, उट जा, यहले, चुई से, छूँक कर दिखा, बता इसकी सुपारी किस्त ने दी, केंग अपने लोगों की हिफाज़त करना जानता है, और तुम जैसे लोगों को कुछ चलना भी, हम सिर्फ यहाँ यह कहने आये हैं कि दम है तो हमसे ठकराएं, यहाँ पर हमसे ठकराएं, हमारे खांदान से नहीं, अगर अगली बार खांदान पर नजर उठाई, तो दुनिया से उठ जाओगे, छोड़ूंगा नहीं किसी को, क्यूं परेशान हो रही हो, अजे लंडन गया है, जल्द वापस आ जाएगा, नहीं बेटा, तुम उत्रान चल जा रहे हो ना, इसलिए परेशान है, अहां बेटा, तुम्हें याद नहीं है, पंडी जी नहीं कहा था, ये साल तुम पर भारी है, तो इस साल, सफर मत करो बेटा, मा, हमारा जाना ज़रूरी है, फैक्टरी में कुछ मुश्किले है, जिसे हमें सुलजाना होगा, दो दिन में वापस लोटाएंगे, समझा करें, राजा बाबू, भाईजान के गुजरने के बाद तुम ही सहा रहा हो, जब तक आप सबकी दूआ है, हमें कुछ नहीं होने वाला है, अरे सिम्हा सुना है, तुम शेहर से बाहर जा रहे हो, कोपी वोहन बता रहे थे, बाद दर असल ये है, कि कल से तुम्हारी फूफी जान गहने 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 चिला रही है, सोने के दाम भी गिर गए है, अगर तुम मुझे पांस लाग दे दो तो, पाकिस्तानिया श्रेलांगा पे सट्टा लगा दोगे, हमने सट्टे बाजी छोड़ दिये, क्यो जी, तुम ही बताओ, हमें आप पर बिलकुल यकिन नहीं है, साड बेटा, हम चलते हैं, आपको गहने चाहिए क्या फूफी, अगर हमें गहने चाहिए होते हैं, तो तुम से कहती, उन से भला क्यों कहती, वो बहुत बड़े जूटे, अच्छा जवाब दिया है, अरे भांजे, भांजे, कुछ बुले तो नहीं न, बुल तो आप रहे हैं, अरे मैं क्या बोलूँगा, पैंट पहना, ओ, ओ, माफ करना, तुम्हारे शहर जाने के खुशी में मुझे याद ही नहीं रहा, खेर, तुम्हारे मम्मी से कुछ कहना है भांजे, क्या कहना है, कुछ खाज, जो कहना चाहते हो, हाँ, ठीक है मामु जान, फिक्र मत कीजिए, ओके भांजे, बाई, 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 आप जान से कहना है कि सही सलमत लोट आएंगे, सही सलमत, यह क्या है जी, क्या हुआ, आप यह पैंक नहीं बहनी है, अरे वो तो ठीक है, लेकिन किंग ने कुछ कहने के लिए कहा था, हमें क्या पता, कहने के लिए अब क्या करें इस फोन को भी अभी तंटनाना था दादू का कॉल है यह सौ साल तक नहीं मरेगा तो नहीं मरेगा मगर तुम्हारी बड़सी पहले करवा देगा फिजूल में मच डराओ अरे शफीक का कॉल है शफीक ऑस्टेलिया पर पचास जार और लगा दो दिमाग खराब वक्त आपके लिए पेठा लेका गोली यहां चली और तुम दिल्ली में उचल पड़े लेकिन तुम ना हमारे निशानी पर साफ नजर आ रहे हो हमें मारकर आपको क्या हसिल होगा दादू भाई इसमार हमारे पास एक शंदार प्लैन है तुमारा प्लैन नाकाम हो सकता है ल किता होने वाला यह चुटकुला हम शादी के दिन से सुनते आ रहे हैं क्या प्लैन कामियाब होगा वो तो होगा ही तुम्हारा शैतानी दिमाग किस दिन काम आएगा कोई साधिश कर रहे हो क्या तुम अफ यह फोन भी ना सर फ्लाइट अभी अभी लैंड हुए सर आप इस कंपनी में नहीं है आपके इंग को ठीक से हैंडल कर लेंगी ना सर डराये मतना हमें अपना काम पता है हम माफिय चाहते हैं सर हम सपना सर आप ही का इंतिजार कर रहे थे चलीने सर हाँ चलो मामला क्या है लोकल माफिय जनाप वह मजदूरों को धंका रहे हैं और काम पर आने के लिए करना चाहते हैं उनकी गुंड़ागर्दी को देखते हुए फैक्टरी चलाना मुश्किल हो गया है जनाप मैं तो आपको यही सला दूँगा कि फैक्टरी को बंद कर देना चाहिए फैक्टरी बंद करने का मतलब है तीन अजार घरों में अंधेरा करना उससे अच्छा है ग हाँ सर सब हो गया है ठीक है क्या यही प्लान है यह सर यह हलो सर आपका फ्लैट का वक्त हो गया हम लोग वेट करें आप कहां पर हैं हम कब्रस्तान में कब्रिस्तान में सब खैरियत तो है हाम है ठीक कि सकति अ Auswराण दो म Pennsylvania प्लान में मुटत सब आपका ध Peach Com vocabulary चप्राइब भाँ झाल लुच्ण लुष्ण। आपने किसे के लापता होने की शिकायत दर्च की थी? हाँ, सर. शनाक्त करें? क्या वो ये है? जी नहीं. तो ये? नहीं, जनाब. क्या वो ये है? यही शक्स है क्या? नहीं, ये भी नहीं है? क्या कहा? हमारा बिटा खो गया? जी बिलकुल मैडम. हमने कई पुलिस स्टेशन में शिकायत भी दर्च की है. लेकिन सर की कोई ख़बर नहीं है. किसीने सच कहा है? घर के चोर को उपर वाला भी नहीं पकड़ सकता. अरे गोपी महन क्या मतलब है तुमारा? लेकिन उसे पता नहीं, वो हमेशा के लिए विदा होने वाला है. किंग ने सब को अर्विदा कहा. लेकिन उसे पता नहीं, वो हमेशा के लिए विदा होने वाला है. लेकिन उसे पता नहीं, वहां में शायती लिए विदा होने वाला है। आपने बिल्कुल सच कहा है। ये सब क्या है। आपके कर्तुतों का सबूत, इंस्पेक्टर। DCP हाँ, DCP इंस्पेक्टर। इन्हें अंदर डाल कर, जब थर्ड डिगरी का इस्तेमाल करेंगे तो ये सब कुछ बोल देंगे। जनाब अपपा जी, आपको हमारे साथ पुली स्टेशन चलना होगा। बिल्कुल चलेंगे। हमारे पास भी इसके कारणामे मौजूद है। हम अभी आपको दिखाते हैं। ये अपना मोबाइल लेकर आएंगे क्या। थर थर भाग जा। इतना बड़ा पेट लेकर आखिर वो कब तक बचेगा। ढूंड़ो उसे गिरफतार करो। क्या। गोपी मुहन तुम्हारा शैतानी दिमाग तु बहुत तेज है के इंको मरवाया तुमने और फसा दिया बेचारे अपाजी को एक तीर से दो शिकार हां। भाभी जान हम अपने अजय को वापस बुला लेते हैं। बिल्कुल नहीं वो बरदाश नहीं कर पाएगा। वैसे भी हमारे बेटे को कुछ नहीं होगा। तुम लोग फिक्र मत करो। हे भगवान हमने सबको उम्मीद दिलाई है पर हमें सिर्फ आप से ही उम्मीद है। मेरे बच्चे को हमारे पास सही सलामत भेज देना भगवान। यहां सही से शीज सलमत हा अपाज़यो कि ने Down हमसे कहा था हुग乾ण यह सबकर आप बिल्कुल वेन और हमें पता है वे साउट पेज़नियों कि हम सब्सक्राइब भगवान उसी जरूर भेजेंगे सलाम भाई किया रहे फिर से आ गया कितनी बार गाये कि यामद आया गाई आपका एक्रीमंट खतम हो गया है इन्हें अपनी बेटी की शादी करनी है अगर आप यह जगे खाली कर देंगे तो इससे बेचकर वह अपनी बेटी की शादी करेंगे तू कोई तीस मार कहा है गया है मैं रघो रोकडा काद में हो रघो रोकडा रघो चोपडा चाय कोई भी ओ चल भाग ले जाओ इसका चल चल अप्र इसका फ्र प्रभाइ बाजे साही हूजु कुषक, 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 कृ . कि आई का शाना है तो इस्ट में कॉलकत्ता वेस्ट में आमची मुंबाई नौर्थ में लद्दा कश्मीर साउथ में कन्या कुमारी जैसे दुन्या भर में फेमस इंदुस्तान वैसे ही फेमस रगु रोकड़ी कि शार्ड चार मिनार सुना है देखा है गेटवे आफ इंडिय देखा है रगु रोकड़ा नहीं मालूम क्या नहीं मालूम देश में जितने भी भाई लोग है उनका राशन काड़ खोल कर देख ले बाप की जगा रगु रोकड़े का नाम होगा कोई शक भाई मैंने भी सब देख लिया भेजे की डाइरी में छाब डाल अपन चहां कतम काड़ दें वहाई दुश्मन को फाड़ दें इस जगह को खाली कराने के लिए अपन को सुपारी दी गई है और कोई काम अपना अधुरा नहीं छोड़ता और भाई लोगों के लाइन में जबान काइच पैसा है ऐसा गया कैसे है यह पाप अपन के बापका नहीं है चाल बाहर तेरी हट्टियां तो हता हूं क्या हो रही है सब अरे देखियाना साब मार रहा है हमको जगह खाली कर रहे हो कि नहीं पुलिस वाले के साथ गुंडा कर दी यहीं इंकाउंटर कर दूंगा जल्दी करो इस तरह माफ कर दो भाई हम आपके पैर बढ़ते हैं चलो रहे माफ कर दो बही चलो निकलो यह से जल्दी चलो खबराए मात यह बस एक जलक थी जलक थी सास की कसम आप ग्रेट है भाई अरे तारी बाद ने करना पहले रोग रहे हैं यह लिजिए पूरे दस सिर्फ दस रेतने में तो कुछ भी नहीं होता है भाई बाबा अर काम पैसे के लिए नहीं होता इनकी बेटी की शादी के होतले जूमती है हमारी शादी की फिक्र छोड़ कर मैं खाने की सूज रही है अरे तो अब तुम ही मताओ कोशिस तो बहुत कर रहे है नतिजा क्या निकला है कि हमारा कारोबार देख करके कोई लड़की देने के लिए तयार ही नहीं है कारोबार तो नहीं बदल सकते भाई क्या बोलते हो अब फैर छोड़ यार कभी तो किसमत चमकेगी बारिश भी शुरू हो गई कि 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 इस शीवानी बारिश में क्यों भीग रही हो यहां जाओ कि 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 क्या हो गया एक लड़की ने हमारे दिल पर बिजली गिना थी कौन थी वो लड़की बस से चली गई अरे चली गई तो जाने दो दूसरी आ जाएगी लेकिन हमारा दिल तो उसी पर आया है अरे दिल आ गया तो क्या करें अब उसे कहां ढूनेंगे हम रगू रोकड़े की धड़कन बड़ी तो लड़की मिली क्या क्या देख ले सारे कैसी बनी है बनी तो अच्छी यह लेकिन लेकिन क्या मतलब एक नमबर बनी यह चिता या शेर तो नहीं लेकिन कुट्ता जैसा लग रहा है भाई अबे जब कुट्ता बनाया है तो कुट्ता ही दिखेगा न इसे बिखा दो खुश हो जाएगा लड़की वाले पूछेंगे तो यही तस्वीर भेजूगा तुरंत रिष्टा पक्का हो जाएगा राका साहब की बहन के साथ चुट क्यों में रिष्टा हो जाएगा क्या हुआ इसे भॉंक क्यों रहा है कहरा तस्वीर भिदने से पहले कपड़ा पहना दे न मुझे भाई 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 शहर के सारे कारोबार हमारे हाथ से निकलती जा रहे भाई वो देख लेंगे पहले ये बताएगा तस्वीर कैसी लगी कौन सी तस्वीर भाई अबे अंदा हो गया क्या कुट्टे की तस्वीर है ये ये कुट्टा है आप लोगों को ये कुट्टा नजर आ रहा है कभी ने चाप लूज कहीं के मुझे तो एक नमबर लगाता भाई हमारी कराकारी की बेकद्री की टेंट वात मा देंगे तुम्हारा तुम हमारे बचपन के दोस्तों इसलिए तुम्हें माफ कर रहा हूँ अब क्या कहना चाहते हो जो ज्यान भाई से टकराएगा अपनी कबर खुदवाएगा दफ्न हो जाएगा कहो रहता है वो कोई भीच में नहीं आएगा मैं के लाई काफी हूँ अरे काँ बे रगुरोकणा बाहर निकाल काँ मर गया बे मर्द का बच्चा है तो बाहर निकाल अरे टुकड़े टुकड़े करदूंगा तेरीतो अरे अरे डगणान कोई खर घाएगा निकी याद्गार्द का बाहर याजा के उया निका तो मेरी में घू या हमसारियो क्यों बे हैदराबाद में सेटलमेंट कराएगा वो मेरा इलाका है क्या है अधराबाद तुझे निजामों ने सालगिरा पर तोफे में दिया था अरे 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 तोबा भाई तुम आईए ना ये मेरा बेटा है अंदर बैठ कर आराम से बाते करेंगे देखो इस शाहर में वही होता है जो ग्यान कहता है धंकी देना वसूली करना सब मेरे इशारों पर चलता है तुमने वसूली कब से शुरू करने इसका क्या मतलब है मुकाबला पता है एई चार शे लुको को पीट कर तुम खुद को डॉन समझ रहे हो चुटकी बजाते ही तुम जैसों को गाइब करवा सकते हैं कमिशनर तक हमें सलाम ठोकता है भाई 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 मिट जोकी थाने में हवालदार गोटी और छोड़ को कूट रहे हैं उनसे बताया नहीं कि वो हमारे बंदे हैं आपका नाम लेते हैं उन्हें और भी कूटा गया है भाई बड़ी बड़ी है बड़ी है हम क्या कह रहेते सबी इसी धंदे में उतरेंगे तो मैं क्या ठेला चलाऊंगा कैर तुम्हें माफ कर देता हूँ अगर भाई बनना है तो मेरे लिए काम करो शेर कुट्टे का पट्टा नहीं पैंटा अरे उसकी जुबान किती लबी है क्या करे भाई थोड़ा जिद्धी है किसी की नहीं सुनता अरे इसके जैसे कई टेड़ों को सीधा किया है हमने तुमारा मुदे कर खामोश हो एक काम करो तुम शेर समालो और 20% हिस्सा रख लो सोने की खान आप मेरे पास आएं मैं आपके पास आएं चलो हम तुमारे पास आएं अब क्या अब ये हिस्सा हम तै करेंगे क्या मतलब 20% हम आपको देते हैं इसका दिमाग खराब हो गया है ये तो मेरा पूरा कारीव वर पोका पर कीछ रहा है क्या बेटा पएदा किया है तुम नहीं तुमनेे तोमारे दोस्ती महांगी पड़ी हमें 20% मेरा लेकिन मार्केट में किसको पता न चले किसलिए अरे मार्केट में मेरा नाम खराब हो जाएगा किसे क्या पता हमारे बीच में क्या समझाता हुआ कुछ बोला ना मान जाओना बेटा मन्जूर है अरे कुट्टे वो लेकर आना लाओ अरे लेलो भाई तोफा है किसलिए खोलेंगे तो तबियत खुश हो जाएगी क्या है यह पेंटिंग इसे पेंटिंग क्या थे लगता है किसी ने रंग पीकर उल्टी कर दी हो यह भी कोई पेंटिंग है यह वाली भाई ने बनाई थी तुम्हें क्या पता खैर टुपा भाई शहर में हमारा आलिशान बंगला है आप लोग वही जाका रहे ठीक है और सुनो पंटिरो आजी शिप हो जाओ अरे सफाई करवा देंगे टकाटक हो जाएगा अच्छा चलता हूं टोपा भाई अपना ख्याल रखना है अब पुरानी दोस्ते निकली हाथ पैस जोड़ने लगा तो हमने भी सोचा छोड़ो क्या फरक पड़ता है तुम फिक्र क्यों करते हो सारा रिक्स वो उठाएंगे और बैटे-बैटे 80% मिल जाएगा अच्छा हुआ 20% में मान गया है तुमने मुझ खोला तो हमें भी याद आ गया क्यों बे मैं वहां कमिशनर की दोंच मारा था और तुमने आकर बक दिया कि ठुले हमारे आदमियों को कूट रहे हैं सारी इज़त मिट्टी में मिला दी त इनाम देंगे तुमने कहा था ना कि हमारा बंगला गंदा है अब तुम ही जाकर उसकी सफाई करोगे आसे ज्यान भाई ने कारोबार की जिम्यदारी रगू भाई को सौपी है सौपी नहीं है हासिल की है भाई ये है रगू मेंटल सलाम भाई बच्पन से जर्म की दुनिया में कदम रखा है हाल में अपने इलाके में बार शुरू किया इसने बस वहीं से मुसीबत ने पीछा को लूटा जा रहा है आप ही बताइए हपता देते तो कारोबार तो करेंगे ना मुफ्त की खाकर भी तेरा पेट नहीं बरा जो आप बार भी खोल लिया लोग मैनद करके पैसा कमाते हो और तुम लोगों की कमाई लुटा कर शरा में नकली शरा बनाकर उनकी जिंदगी का सौ पर इसे गुस्सा आए तो इसने बीवी का सिर जोर से दिवार वे पटका और गर से बाहा निकाल दिया इतनी सी बात में इसके ससुने पुलिस केस कर दिया यह भी कोई बात ही क्या है इस लंगुर को ससुराल से पैसे चाहिए पैसे के चकर में लड़की की जिंदकी से तुम्हारे पास इसी तरह के मामले मांडवाली के फैसले अपनी जे भरने के लिए नहीं करते अगली बार ऐसे मामले आये तो तुम सर से पैर तक पट्टियों में लिपड़ जाओगे क्या बात है भाई बहुत टेंशन में है अरे चुपकर मास्टर आ रहा है सारा शेहर भाई से डरता है पर भाई मास्टर से डरता है बाई इस बच्चे से करते हैं उसका कहना है कि उसका खांदान भाई की तरह नहीं है बल्कि कलाकार लोग हैं अगर एक पेंटिंग मेरे भाई को पसंद आचाए तो मैं अपने घरवालों को शादी के लिए रजामंद कर सकती हूँ बेल्कुल की आया मास्टर जी दिखाते हैं आपको सारी राज जाकने के बाद तुमने ये नंग धड़न पेंटिंग मनाई आई है रहमदिल आस्मान इस पेंटिंग का नाम है मास्टर जी इस पेंटिंग में खड़ा लड़का विचारा आनात है इसके पास खाने के लिए पीने के लिए पानी नहीं है पैनने के लिए कपड़ी कर दोगे तो vari की कि तरफ देखता है और जब प्यास लगती है तो आस्मान की तरफ नजर उठाता है आस्मान रहन करके से एक दो तीन बूंद पानी देता तुम्हारी पेंटिंग का तो सच में जवाब नहीं है फटाफट अपने हिसाब से तुमने कहानी भी बना ली पर देखने वारे कैसे समझेंगे बोलो सब तो साफ समझ आ रहा है मास्टर जी बिलकुल मास्टर जी सूरज की रोशनी की तरह इस पेंटिंग को देखके बताओ तुम्हारी समझ में क्या रहा है ध्यान से देखो इस लड़के के घर में टॉलेट नहीं है तो जंगल में और जल्दबाजी में लोटा लेना भूल गय सच में यह आपके बस की बात नहीं है लगता है आपकी दिवाग में तो गोबर भरा हुआ है इसलिए पेंटिंग से भी बद्भू हा रही है आप बताइए मास्टर जी पेंटिंग बनाते वक्त हमारे हाथ काप पर दो पेंटिंग को शराब से क्यों जोड रहे है मास्टर अगर हाथ नहीं कापेगा तो पेंटिंग भी अच्छी बनेगी कोशिश करते रो कलाता हूं मैं कमबक्त इसी वक्त आना था तुझे वो क्या पोचने के लिए पत्ते मांग रहा है भूल से गलती हो गई अब जो पेंटिंग मनाएंगे बतादे ना आगे से मास्टर जी को हम वो ही बताएंगे वो क्या तुम जैसे गदे से दो बार सवाल पूछेगा तेरी ने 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 हमारी बात तो पुरी सुनो वो रगू रोकड़ा ने हमारे कारुबार की बुरी तरह से बैंट बजा रहा है जबसे शहर में कतम रखा है खुद तो नोट चाप रहा है और हमें कुछ भी नहीं दे रहा है बैंक को लोग सुरक्षित समझते हैं इसलिए हमारे यहां पैसा जमा कराते हैं क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करने वाले अगर पैसे नहीं भरेंगे तो बैंक बंद हो जाएंगे और नुकसान होगा आम आदमी का सिर्फ हमारे ही शहर में साथ हजार करोड बैंक का कर्ज बकाया है अगर आप वो कर्ज वसूल करवा दें तो हम आपको 10 प्रतिशत देंगे इससे से जदा आपका काम पसंद आया डील मन्जूर है कल से बंदे काम पर लग जाएंगे शुक्रिया तो हम कारोबार खराब कर रहे हो इसकी हमें गलत खबर मिली थी तुमारा काम करने का अंदाज अच्छा है खुशी हुई हम काम करते हैं इनसाफ के साथ यही हमारी पॉलिसी है भाई को पॉलिसी से कोई मतलब नहीं रोकणा दो रोकणा पैसों के लिए डील करोगे भाई का नाम खराब हो जाएगा भाई ने बहुत ही मैनत से नाम कमाया है यह खतर ना को सकता है लेकिन अगर इमानदरी से डील करेंगे तो भाई का नाम आसमान चुएगा हमें कोई दिक्कत नहीं है हम तुमारे काम में दखल बिल्कुल नहीं देंगे अपने तरीके से कारोबार करो चलो चल देटो बाबाई चल मेरे साथ तुझे तो मैं दिखाता हूँ क्यो औरे वहां मास्टर जी के सामने हमारी इज़त उतारी और इधर की गलत खबर देकर हमारे बीच में दरार डालना चाहता है अब बताओ क्या करें इसका बाई माफ कर दो बाई गलती से बूल हो गई तो मैं माफ कर दें सब समझ गए ना मामला बड़े प्यार से निप्टाना है जी बहतर भाई जी बहतर भाई नहीं जी ओके ब्रो कहो ब्रो मतलब भाई कॉर्परेट स्टाइल अब जाओ कौन है क्या है भाई जी हम बैंक से आए वो लेकर आयो ना क्या जणाब मैंने क्रेडिट कार्ड के लिए अर्जी दी थी वही लाई हो ना हम देने के लिए नहीं लेने के लिए आए हैं क्रेडिट कार की उधारी अरे भाई हमारे यहां सिर्फ एंकमिंग होती है आटगोइंग नहीं मतलब सिर्फ लेना है देना कुछ नहीं जनाब अगर ऐसी बात है तो फिर मुकदमा करना पड़ेगा हम पर मुकदमा ठोकोगे कर्जा देने वाला जतना होशयार होता है ना उससे जादा चलक होता है चुकाने वाला हलो के के स्पिगिंग क्रेडिट कार चाहिए मेरा रिकॉर्ड बहुत अच्छा है बिलाते ही पेमिट क्लियर थैंक यू थैंक यू तुम्हें कॉर्प्रेट स्ट्राइल में समझा है नहीं समझ में आया इसलिए रगू रोकडा की स्ट्राइल में समझा है यह रगू रोकडा को नहीं जब रगू रोकडा का हाथ पड़ेगा तो फिर घूमते रह जाएगा कैसे गुमेगा गुमा की नहीं गुमा पुरा चक्कर लगा लिया आप ही रगु रोकना हो समझ गया ना पैसे देखर सामान ले जाना चलो रहे यह तो हमारा बाप निकला किस फ्लोर पर है वो थार्ट फ्लोर पर है बाई सब लोग नाच क्यों रहे हैं आज के दिने का लड़की फुल कबूल करती है तो काम बन जाएगा तो दोस्तों आज हमारे इस मॉल में हमारे शॉप में जीतने वाले का टोकन नंबर है 153 क्या होगा भाई आपको यह वही बस्ट आफ वाली लड़की है मुबारक हो शुक्रिया शुक्रिया आपकी तारीफ शिवानी भाई बहुत ही खुबसूरत है ना भाई आपको इनाम में 25,000 रुपे मिले हैं आप इसका क्या करेंगी हम चाहते हैं कि आप इन आपको इतना अच्छा तोफा दे रही है तो अपने आशिक को क्या देंगी महाफ की जी मेरा कोई आशिक नहीं है भाई यह किसी की माशुका नहीं है क्या बता सकती है कि आपका आशिक कैसा होना चाहिए सच कहूं तो वो सेंसिटिव होना चाहिए अगर कोई एक गाल पर चाटा मारे तो वो दूसरा भी गालागी कर दे गादी जी के उसूलों पर चलने वाला इनको जो खूबया चाहिए वो तो आप से एक भी मैच नहीं कर रही है थैंक यू भाई आपका गुबारा बिल्कुल सही जेके पड़ गया है भाई भावी के हाथों में आपका फूल है यानि की बात बन गई वे खामोश भाई इन सब बातों को नहीं मानते हैं अबने ऐसा कब कहा भाई भावी जान जानी है अज गदन बहुत अचाही कहा उन सभी लोगों को जिनने मोहबत में फूल मिला है अमारी तरफ से उन्हें मुबार्ख हो हैपी वैलेंटाइन्स डेई चै भावी जान नजर वेलकम सभी आपका प्रे से इंतिजार कर रहे हैं चली चलाब अरे टेंपो इसके टेंपो से अलाग है वह अमहरी तो यह जहर है नमस्ते सर ये ब्लू ड्रेस वाली को सबसे पहले भेजना ब्रेक देते हैं उसे आए नमस्ते सर नमस्ते नमस्ते बेटो नाम क्या है? शिवानी बहुत ही बढ़िया जैसे शबनम की बूंदे देखो शिवानी सचाई ये है हमें न सुर का पता है, न ताल का पता है, न किसी राग का इल्म है फिर भी हम आज के मशूर संगीत कार है जानती हो कैसे? असल का कच्चुमर बना कर कॉपी करने से आप से किसी ने पूछा? खेर अगर फिल्मों में उपर आ रहा है तो अच्छे रिष्टी होनी चाहिए खेर, हम ये विकार की बाते रहने देते हैं और हम अपनी जिन्दगी पर नज़ा डालते हैं सुरो सर शायम के लिए किसी होटल में कामरा बुक करो इनके लिए गारी भेज रहा ये पहुंच जाएंगे जी बेतर है आप समझ तो गई है ना? बहुत अच्छी तरह से दिल तो कर रहा है कि चपल से पीडू लेकिन आपकी उम्र का लिहास कर रही हूँ मैं सिफारश की नहीं अपनी कला के भरों से यहां आई हूँ मैं होस्पिटर में कमरा बुक कर दे सेर नमस्ति बाटा टेलिकॉम चैलेंज में हम तहे दिल से आपका स्वागत करते हैं अब फैसला आपके हाथों में है कि सेमी फाइनल में से फाइनल्स में कौन जाएगा हमारी पहली कंटेस्टन्ट है रामपूर की श्वेता तो यहां आज की है रामपूर की श्वेता हमारे मास्टर जी का गाना जब हम उनके पास सीखने जाते थे तो हमें प्यार से बेस वरहिया कहते थे सच में बहुत चाते थे वो हमें वो हमेश्चे कहते थे उड़ी बबब एक्टर तो तु है जो इंडिया के लिए एक दिन औसकार ज़रूर जीत के लाए गया दिन चुरानी का अवार्ड होता तो औसकार मिलता है शुरू कीजिए All the best उड़ी होता डिर्यार बटाधे में क्या करू में गाचा ए बटाधिरार बटाधे में का डिलता है बád को बटाधे में शुक्रिया, sir. ये गाना किस राग में टा, शुछेता? प्ठडीब राग. प्ठडीब राग मतलब सारे गामा. है, ना? आ ओरों में क्या गया? सगामापा. राग कहा गया? प्ठडीब में रा नहीं होता, sir. हां, रा नहीं होता है, पर इसमें राह डालके एक नया राख बना सकती है ना यही तो जादू है खेर ऐसी चोटी बुटी गलतिया तो होती ही रहती है सबी ऐसी गलतिया करते है पर फाइनल में ऐसी गलती महंगी पड़ेगी ख्याल रखना श्विता हमारी अगली कंडिस्टंट है है इदराबाद की शिवानी हम पेश कर रहे हैं हमने देखी है इनाखों की फिल्म खामोशी से गीतनिगार गुलजार गाई का लता मंगेशकर और संगीत है हिमन कुमार्ण हमारे मास्टर जी का गाना है और हम तुमें बताना चाहते हैं कि हमारे इस गाने से बहुत ही गहरा रिष्टा है अब यह मत कहना कि यह गाना भी हमने लिखा है इस फिल्म का गाना बनाने के लिए हम और हमारे मास्टर जी होटल त आज में सिटिंग कर रहे थे हमन्दा को तो आप जानती है ना उन्हें मनाना इतना असानी हमारा रश्टा यह ऐसा था कि हम सब सारी सारी रात काम किया करते थे हमने उस धुन को पकड़ के वहीं एक गाना बना दिया हिमन्दा हैरान रहे गए हमारे जज्ज्मेंट की बहुत कदर थी उन्हें अगर आपने यही गाना चुनाया तो यह वाकई बहुत चैलेंजिंग है खेर आप गाना शुरू कीजी आल दी बेस्ट अरे चैनल क्यों चेंज कर रहा है रिमोट कोझे दे क्या हो गया यह तो वही दर की है हं तर दे खुश्वू हाथ से चूके इस इश्क का इल्साम ना दू हमने देखी है इन आखों की में कि भूंकर के ना कोई ताल तुम पता भी तुम की तरा बेस्टू का रही हो तक किता थीमी टूफोर तक किता तक किता थीने तक किता थीक्सेट इस गाने के महौल के भारेयों पता भी आपको है हिरो और हिरोईन के बीच का रोमान्स का है वो रोमान्स हमें रोमान्स आईए मिसाल के तोर पर एक भूखा बच्चा मा कहता है और एक चोटखा बच्चा कहता है मा दोबरों में फार्क होता है हर जजबिक की अदाएगी अलग होती है थुन और मैलोडी अलग सुर्टाल अलग अगर तुम अपने फैशन और सजने समझने के बजा है गाने पर मेहनत करती तो ज्यादा बेटर होता है हमारी बात याद रखना है बहुत अफसोस है क्याना पढ़ रहा है कि हमारी फिल्मों का स्तर गिरता जा रहा है उसकी खास बजा है आप जैसी बेसरी आवाज जिन्होंने संगीत को बिजनस समझ रखा है दिल मत तोड़ो हम जैसे संगीत कहा रहूँगा जो आपको मौका देना चाहते हैं मत करो हमें ना हैलो तो आप गुस्सा हुए फिर all the best हमको समझ नहीं हमारी चाल तुम्हारी समझ से पर है रोमैंस में आपने अक्शन डाल कर गलत नहीं किया अब हमारी एक्शन का रियाक्शन देखना मैं तो तुम्हारे बिना है बिलकुल अधूरा हूँ मेरी जान मेरे दिल में जो प्यास है वो अधूरी प्यास है मेरी प्यास अ-ठी यह क्या बोल रहे हो प्यास प्यास जब हमें समझ यह आ रहा तो तो आडियंस क्या समझेगी आडियंस बहुत समझदा है कि अंदर भेज तू वो गाना पूरा कर देंगे उन्हें देर हो रही है तुम्हारे रिष्टदार है क्या गाना मुफ्त में गाती हैं क्या अगर उन्हें कोई जरुरी काम है तो सीधे हमसे बात करें तुम उनके खुल और भेज दोने वहाँ बेज़ने अंदर रही है लड़की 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 श़स्त्र जी हसे लड़की निकालकर कढ़की डालल दी है कड़ की कड़ कड़ की कड़ा चुर्aldo मिल चानि ए हुगो तुो Ankara के मुझा समत इस मिलं। हैं कौन आप लोग हम आपके पंखे हैं पंखे फैंस मास्टर जी जैसुर्य असोसीशन वाले यह आपने कब शुरू किया बस हाली में मास्टर जी कलाप जैसे गिरों ने आके कहा कि जब हम स्क्रीन पर आएंगे तो तालिया बजाएंगे और लेगा 25,000 एक भी तालिया नहीं हम उन जैसे नहीं है मास्टर जी पिर कैसे हो उन्होंने पैसे लेकर नहीं बजाया थैसी बात है तो बैठिए हमारे पंखे जी यहां पर कैसे आना रवा बताते हैं मास्टर जी हम आपकी सालगरा के मौके पर गरेबों को खाना कि लाओगे ब्लड डोनेशन करेंगे वह भी पूरे शहर में बहुत खूब हमारी दुआएं तुमारे साथ हैं दुआ नहीं मास्टर जी खून चाहिए किसका आपका यह क्या अपने सोचा कि सारे शहर में अपना खून बाटेंगे आप होते कौन होते हो दूसरों की बेज़ती काले वाले वाच्मन पुलीस को बिलाओ अब समझे मुझ खूलोगे तो यही जवाब मिलेगा इसलिए जो कहा उसे शराफत से सुनो एक काम करो पहले अच्छा सा गाना लिखो फिर अच्छी सी धुन बना कर हमेज सुना जी वेतर uda कैन मेज़ा नल्ले को ओरिजिनल सुना जैसे अदाकरियों और संगितकारों को चुना लगाते हो वैसे हमेला लगा रहे हो अब क्या गल्ती होगे सै्ट क्या गल्ती हुई अभी पता सरु inhib can नले को ओरिजनल सुना अब आई बात समझ में आया यही कि आप हमसे नई दुन सुनना चाहते हैं तो फिर सुना ओ सोचा नहीं थे कि आपको संगीत का इतना ग्यान है तारीफ के पूल बांदा बन करो पहले गाना सुना ओ मालिक के करम से आज तक ओरिजनल दुन बनाना की तहीं कभी किसी को सुनाई नहीं सुनने लाइक थी ही लए आज वह आपकी नजर करता हो उन फारडगला वो थो मैंने कहा था ही पहले पहली से पहले सीखा कुछ न पहले राग सुरताल कुछ आये जाए नारे करब बूला के गा के सब को सतायरे बाता वारीका ठर्रा नहर न लीए ल काल झाली दर्रा लल्कर वाbbe इस अधामने में ना तो कोई शूर्रा और ना ही ताल है इत्लना पेशना गाते हों तकीनद Fachu तकीट लिता टुव और तका दिना तका दिना सिख़िछ रहा है प्नाँ का हस्तर दिन गिरता जा तो फाइनल्स में उसी लड़की को आप आके कुछ मत कहिए बस तीवी पर देखिएगा बहुत खुब जल्द उपर जाओ गये जल्दी नीची ठीक है वो तो तुमारे केरदार पर निर्फाद आपके एक्षन का रेक्शन तो वाके दमाकेदार था सर यह रही तरी पेमेंट क आज तो फाइनल्स और आप यहां पर है हम है इसा नहीं ले रहे हैं हलो भाई भावी प्रोग्राम में नहीं गई है क्या कहां तो कहां गई है अन्दे यह दिखा नहीं जिता अले आप तो शिवानी जी न वो गाई का जी हां आप भी हमारे फैन है कोई ऐसा वैसा फैन नहीं हूँ बहुत ही जबर्दस फैन हूँ हमने इतने sms भेजे तब से हमारा आउटगोइंग बंद हो गया लेकिन प्रोग्राम शुरू हो रह प्रोग्राम शुरू होने वाला लड़के पितका ही नहीं पता है तो पता ही नहीं क्या करें प्रोग्राम डिले कर दे अरे राम से भाई इतनी बहुत अब्सक्ति वक्त हो गया है ना और हमें उन्हें सुनना है मतलब आप भी मेरी तरह उनके फैन है जी हा बिलकुल अगर आप उनके फैन है तो आप टीवी पर उनका प्रोग्राम क्यों नहीं देख रहे हो उनके फैन्स के लिए बुरी ख़बर है दोस्ट वो हिस्सा नहीं ले रहे है नहीं मैंने कितनी प्रारदना की थी वो भी एक पर पर खड़े होकर गायतरी मंत्र का जाप करूंगा न आप आशों में जीत कर अपने फैन्स को रुलाईए तुम्हारा दिल या हमारा दिल है हमारी जीत नहीं है यह उन फान्स की जीत है जिनकी वज़े से हमने आज हैसा लिया हम चाहते हैं कि वो भी हमारी तरफ से गुजारिश कुबूल करें और ब्लड दोनेशन जैसे अच्छे काम शुरू करें अगर वो इतना कर लेंगे तो हम खुश हो जाएंगे मामुजान जो लड़का आ रहा है अपने उसकी तहकीकात तो कर ली है ना मंत्राले वाले गोपाल ने सिफारिश की है अब अगर तुम जासूस की तरह किसी में बुराईया ढूंडूगी तो वो तो हर इंसान में मिलेगी किसी के साथ कोई बहस मत करना है बिल्कुल प्यार से हमारी नजर में शादी एक पान की तरह है कथा चुना डालने से जैसे पान का टेस्ट बढ़ता है पैसे ही अच्छा साथी मिलने से जिंदगी समर जाती है नहीं तो वो पारी की तरह जुबान भी कर जाते हैं ने बेटी हमें तो बस उस घरीव की फिक्र है जिससे तुमारी शादी होगी आपको फिक्र करने की जरत ने मेरी बेटी के अंदर काबलियत है वेलकम जी हम पता है अंदर आईए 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 बेटा आईए बैठिये मामला सेटल कर दीजिए और कितने दिन चक्कर लगवाएंगे नहीं अब कोई दिक्कत नहीं होगी मंत्राले वाले गोपाल ने जो सिफारिश की है आप हमें बिलकुल पसंद आए एक दूसरे को देख ले अगर मन्जूरी होगी तो जल्द पी-पी-पी-पी ढुम-ढुम-ढुम-ढुम हो जाएगी पी-पी-पी, ढुम-ढुम-ढुम-ढुम, यहां कोई लड़की, देखने आ रहा है क्या, आप है, जी हां मैं ही हूँ, तुम इनने जानती हो बेटी, जी बिलकुल मामुचान, यह तो हमारे बहुत बड़े फैन है, वैसे नाम क्या है आपका, जनाप, आपने नाम नहीं बता साब बताया था शरत बेटा, यह Tata Indicom में Software Engineer के ओदे पर हैं, अरे जनाप, आप रहने दीजे, हम बताते हैं, मंत्राले वाले गोपाल जी ने कहा है, हम Tata Indicom में Software Engineer के ओदे पर हैं, नाम शरत है, क्यो ना हम कुछ वक्त के लिए दोस बन जाएं, तब ही हमें एक दुसरे की अच्छाई और बुराईयों का पता चलेगा, और जब एक दुसरे की अच्छाई और बुराईयों का पता चलेगा, तब शादी के बारे में सोच लेंगे, यह तो बड़ा लंबा प्रोसेस हो जाएगा जी, हैलो, ऐसी बात है, ऐसा क्या, ठीक है, हम भर देंगे, क्या हो मा कि रहने दीजी हैंने जाने दीजी्न के रोच्त काम है यह हमारा परज है कमैं क्या हम शर्द रहे हैं तुम पता है तुम कौन हो चलो निकड़ो यहां से किन हमें आपनी जो बुलाया था हम, मैंने ही पुलाया था, और अब हैं किए रहा हूँ चले जाओ पर अंकल आप इतने घुस्से में क्यों हो तुमें इस से क्या हम ऐसे ही बात करें घृ घा अब ऐसे बात यह कि हमें यहां पर और किया नहीं है थोड़ी आप अगरे हमें हुआ है ची आप अब हमसे प्यार करती हैं इसलिए तुम बाहर होँ अंदर है अब कोछ़वानी दो क्यों दे और किसके लिए दे मेरे लिए अले आप है कॉल भाजन आप दे पैसा नहीं देगा हमने उसे समझा दिया जहाँ शादी के कार्ट बटने वाले हो वहाँ क्रेडिट कार्ड की बात नहीं करते बेटे को शुक्रिया मत कहिए रिष्टा जोडने की इतनी चलबाजी मत कीजिए अभी तो सिर्फ फ्रेंड्शिप हुई है हमें तुमसे एक बात पूछनी थी हमारे इस फ्रेंड्शिप के एंगल में कोई ट्राइंगल तो नहीं है नहीं नहीं एक वक्त में सर्फ एक सही फ्रेंड्शिप तभी तो हम पूरी तरह से एक दुसरे को समझ सकेंगे बस इतना ही क्या रहे लड़की देखने पर देखने के भी लायक नहीं रहा ग्यान साब जी आप जैसों की गोद में तितलियां और हाथ में हतियार होने चाहिए पर आप तो हाथ में पेंटिंग ब्रश ली बैठें है आप चाहते हैं कि हम फिल्मी विलन की तरह बैठकर लोगों पर जुल्म करें पेंटिंग तो हमारा शौक है यम्राज के हाथ में फूल अजीब है ना कुई गलत तो नहीं कहा ना बेकार की बाते बहुत होई काम बताईए क्या बताएं भाई हम तीन रातों से सोई नहीं तो क्या हम आपको लोरी सुनाएं एक कलाकार के दिल कितना नाजुक होता है यह आप जैसा कलाकार ही समझ सकता है एक आप जैसा गुंडा एक दो ठके का आदमी हमारे स्टूडियो में आकर हमारे स्टाफ के ही सामने हमें जलील कर गया जलील तो किया ही, डोल की तरह बजा भी गया बिल्कुल सही कहा, आप डर क्यों रहे हैं जी डॉक्टर और भाई लोगों से कुछ भी छुपाते नहीं है अंदर की बात भी नहीं अपना मूँ बंद रखोगे, तुमारी जबान रुकेगी तो मेरी चलेगी न हाँ भूलिये हाँ तो भाई बिल्कुल ऐसा ही हुआ था तुम हमसे क्या चाहते हो आप उसे सबक सिखाए, हम मुजिक डिरेक्टर कोई मुसीवत नहीं चाहते आपका जूबी चार्ज होगा वो चुका दिया जाएगा आप उसे किसी भी तरह बस हम बताते हैं सर, उसे आप वैसे ही मारें जैसा उसने मारा था अबे उसने कैसे मारा था, ये हमें क्या पता हम किस मर्ज की दवा हैं जनाब आपको उसकी वैसी कुटाई करवानी है जैसी आपकी हुईती है ना जी बिलकुल भाई अब बोल कौन है वो हमें हमारे आदमी के खिराब भड़का रहे हो हां अबे बेसरी ताल तुम हमारा कारोबार बद करवाना चाहते हो क्या है जी बिलकुल नहीं हम बला ऐसा क्यों चाहेंगे तीन घंटे से की पोज में खड़े-खड़े हमारी कमारे कड़ गई है मैं इवाप थोड़ा आराम क करना हराम है चनाब तू किसी पालतों की तरफ दुम को ही ला रहा है आप एक कलाकारो इसलिए इसलिए इज़्जत से आपको खड़ा करके आपकी पेंटिंग मना रहे हैं अगर ज्यादा बेकार की बाते करोगे ना तो हम तुम्हें पुल्टा लटका कर पेंटिंग मनाएं बिल्कुल नहीं पांबू पर बिठाकर बनाऊंगा चलिए अब आकर देखिए तस्वीर तयार है दिल बाग बाग हो जाएगा आए देख लीजे बच गए हमें क्या देख रहे हैं खुद को देखो ना एक दम नींजा टैटल की तरह दिख रहा है पूरे बदन पर सोना भर लगे अनिंध़ करोगे जम करोगे ई सका सपीर क्सा निकाल हुँ नहीं भरा है नीज्वा arrive क्या होँआ इंसानियत नाम की कोई चीज भी है आप कहो तो इनका बिल हमवे घर देते हैं शोनी लौटा में जटना वा day जाईये और सवा पहन है बहुत महां शिवानी जी आप यहां कैसे मंदिर जा रहे थे आपको देखकर रुख गए अजीब इत्तफाक है हम भी वहीं जा रहे थे लेकिन यह देखकर रुख गए हम हर शनिवार को मंदिर जाते हैं चलिए साथ चलते हैं कि यहां के लोग दूसरों को भाई कहकर बुलाते हैं आप रुके मैं देखता हूं अरे जनाब रुके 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 प्लीज रुके जनाब हमें रोकने वाले तुम कोन हो भाई आप ही कि तरह इंसान हो चलो पुड़े आसे रुक जब तो मारी भावी देख रही इसे बाद में निकवट लेंगे समझे जनाब जनाब प्लीज प्लीज जनाब मैं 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 समझा ता आपको बाद में जोड़े करने अरे शिवानी जी आप यहां पर चोड़ तो नहीं लगी आपको मार पड़ेगी तो चोड़ तो हाथ उठाया और फिल भी अपने उसे छोड़ दिया रात को उसे अपनी गलती का ऐसा जरूर होगा वैसे भी गांधी जी ने कहा है एक गाल पर थपड़ बारे तो दूसरा आगे कर दो हम वैसा तो नहीं कर सकते लेकिन उसे जोर-जोर से ना धोकर हम गांधी जी के आत्मा क मेरे चोकरों की बॉक्सिंग प्रैक्टिस खत्म नहीं हुई खत्म हो जाएगी तो छोड़ देंगे लो हम बोल रहे हैं शिवानी क्या बात है जी कुछ खास नहीं बस आप से मिलना चाहती थी जी बिलकुल कहा मिलना है ऑफिस छोड़कर हम से मिलने मत आईए आप वहीं के ओफिस जाएगी सुनिये मैडम हां शरत का मिलेगा वहीं जो आथी के बच्चे जैसा दिखता है उस कैबिन में है ओ नौ क्या रहे है क्या चल रहा है जड़ी से कोट उतार लेकिन किस लिए उतार मुझे पहनना है उतार कोई हम से मिलने यहां कोई क्यों आएगा समझाया जब भी तुमारी ज़रूरत पड़ेगी आजाओंगा सर कीज मत दबाईये वरना सारी फाइल्स डिलीट हो जाएगी ज़्यादा पकपक मत कर हम शरत हैं हमें सब पता है तो हम कौन है हाई शरत हाई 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 होई नए प्लीज कम शरत यह कौन है आप ही गैस कीज आप से जाकर टी कॉफी और करो मैडम के लिए आप बहुत होशे आ रहे हैं हम आभी जाकर और कर देते हैं है मिस्टर दो दिन पहले कहा था कि हमारे लैप टॉप में वायरस आ गया है आज क्लाइंट आने वाले हैं उन्हें प्रिजेंटेशन देना है ये बात तुम्हें य कॉटी ले लेते हो ये आफिस है काफी हाउस एया गेस trom apnarium हो तुम लोग दोस्त बीच में बोलने वाले आप कौन होते हैं हमें पता था आपका और रुत्वा क्या है इस कुर्षी पर क्यों बैठे हो आप तो ये भी फूछेंगे कि लड़की कौन है बिल्कुल सही कहा किसी लड़की को पूछे कि आ आप कौन है तो बे जती हो जाती है ये कोई मुख्य मंत्री नहीं है यह सेलिपृटी है सर ये लड़की सेलिब्रीटी है कौन से फेड में? संगीत, शिवानी जी, दे ग्रेट सिंगर तुम तो ऐसे बोल रहे हो जैसे लता मंगेश का रुआदे कभी नाम भी नहीं सुना इनका मैंने शिवानी जी, आप बुरा मत मानो, इन्हें बात करने की तमीज नहीं है हम आपको कुड़ादान दिखाते हैं यो शराद, सडक छाप लोगों को हमारे ओफिस में लाग कर तुम मेरी इज़त उतरवाते हो हमारा उससे कोई तालूक नहीं है सायर कोई तालूक नहीं है तो केबिन में तुमारा कोट पैन कर तुमारी कुरसी पर कैसे बैठा हमारी कुरसी तो दूर, वो हमारे कुंडली में बैठ गये है शिवानी जी आप परिशान क्यों हो लिए हमें माफ कर दीजे गलती हो गई आप पर हाथ उठाने के बाद हम रात भर सो नहीं से के आप हमें माफ कर देगे तो हमें बहुत सुकून मिल जाएगा अरे ऐसा से बढ़कर कोई पश्चाताब नहीं खुद को देखे कितना बदल गए हैं हम भी यहीं चाते थे अब किसी पर हाथ मत उठाइए बिल्कुल नहीं उठाएगे बाई साब शिवानी जी हमारा सारा घर आपका दिवाना है हमारी दुआ है आपको इनके जैसा नेक इंसान मिले ठीक है चलते है यकीन नहीं हो रहा शरत जी ये फामुला तो बढ़ा कमाल का है इसमें कौन सी बड़ी बात है हमने तो बस वही किया है जो गांधी जी ने कहा है खैर आप हमें ये बता दीजे कि हमारी ये फ्रेंट्शिम की शिव कहां तक कहुंची है शादी के मंदब तक पहुंच चुकी है आपकी बनाई ये पेंटिंग तो एक्जिबीशन के लाइक है इसे एक्जिबीशन में भेजिए भाई एक्जिबीशन में अगर गई तो यदि निकल जाती है तमीज है या नहीं हाँ तुमने अच्छा नहीं किया शिवानी काने का मुकाबला जीत का सारा श्रे अपने फैंस के नाम कर दिया इस बड़े भाई के बारे में तुमने कुछ नहीं कहा अगर हम आपका जिक्री कर लेते तो सबको हमारे रिष्टे के बारे में पता चल जाता ना क्या बात है शिवानी तुम तो बहुत दूर की सोचती हो छह हमने कभी सोचा भी नहीं था अगर इतना दिमाग होता तब तो सोच पाते ना अगर हमारी चोटी बहन का ख्याल रख रहे है ना यह हमारी अपने आउलाद नहीं है लेकिन यह हमारे लिए उससे भी बढ़कर है बेटा अच्छा आपकी पेंटिंग के ट्रेनिंग कहां तक पहुँची मास्टर जी की दूआ से पैंसिल से ब्रश पकड़ना सीख लिया है एक छोटे से बच्ची को भी पैंसिल से ब्रश पकड़ने के लिए सिर्फ दो हफ़ते लगते हैं इनको दो साल लग गए हैं बास्टर जी हमारी चुटकी आईयस लिए दिल नहीं लग रहा है आज पेंटिंग से चुटी दे दीजे ना तुमने दुनिया के बदलते रंग क ह्थना भी देखें जब लोग हमारे पास कोई अपनी परिशानी लेकर आते हैं तो हमें भगवान समझते हैं सगे बेटे से बढ़कर मानते हैं लेकिन जब हम अपना घर बसाने की बात करते हैं तो कोई भी अपनी बेटी देने के लिए तयार नहीं हूता है हम एरे गुंड देर किस बात की है जल्दी बुलाओ से यही बैट बजा देते हैं दिल का दौरा पड़ जाएगा उसे क्यों वो दिल का मरीज है क्या नहीं भाइजान वो तो बहुर शरीफ है हमने अपना खांदानी बैग्राउंड बड़ी मुश्किल से चुपा है अस्तित पता चलने पर ब बिलने बुलाया है वहीं जा रहे हैं रगु सेर हम शरत बात कर रहे हैं कौन शरत वहीं जो हाथी की बच्ची की तरह दिखता है अरे आपका यह क्या बात है अब आपसे क्या बताएं सर तो फेर मत बताएं आपने हमारे नाम का इस्तिमाल किया तो हमने भी आपके नाम का इ हिंदुस्तान उसी तरह इस रगु रोकड़ी की शान आप जो चाहे ले जा सकते हैं जरुद पड़ी तो फिर आएंगे आप बाल बाल बेंगे शावाज मेरे शेर बिना किसी डर के नाम का इस्तमाल करो वह ही तो कर रहे थे सार साहब मेरे पैसे जानते हैं हम को नहीं जानता इस सैड कॉलकाता वेस सैड आमची मुंबाई नौर सैड लगदा कश्मीर साउट सैड कन्या कुमारी जैसे दुनिया भर में फेमस हिंदुस्तान वैसे ही फेमस इस रगु रोकड़ी की शान तुम रगु रोकड़ा हो येस तेर रहे हैं अब हमारी चुटी सी मदद कर देंगे क्या करना है इनका कहना है कि हम रोज पूलिस थाने आकर आपके दस्तकत करें मेरी तरह से पूरी जाज़त है अगर जाली दस्तकत किये तो यह लोग हमारी पूरी तरह बाराफ निकालेंगे आप तुम्हीं बताओ कि हम क्या क आप यहां आकर इस्पेक्टर को बता दे कि आप ही असली रगुर होकड़ा है आपका कुछ नहीं मिगड़ेगा हलो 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 अभी तक तो आवाज बिल्कुल साफ थी तो मोबाइल वाले से कहो हमें क्यों सुना रहे हो पर उसका मोबाइल कॉन सा है भाई अगर असली क्या बात है बिल्डिंग तो बहुत अच्छी है यह क्या आपको दुनिया की तरह गोल-गोल घुम रहे हैं तिकरा गोल-गोल घुमते जा रहे हैं सेट रास्ता इस तरफ है ए मुझे पता है हट चल्ट कौन है अब भाई जान आप है अब तो सच में पक्य बिजनसमें लग रहे हैं अगर उसने मना किया ना तो पीट-पीट कर रहा करवाएंगे मुझट कहीं के मुझ खोला तो जिबान खीचलूंगी वह बंद्या कपना वर्ला हमारी सखाई जुदाई में बदल जाएगी प्रण बेहतर खैर शिवानी शरत कुमार का है कि अगर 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 यूटन ले लेकिन मुझे तो सीधा जाना है मुबंद्रक जैसा बोला हूँ ऐसा कर हम किसी खास काम से जा रहे हैं मुझे बताओ कहा जाना है ज्यादा हुशारी मत कर किंग कौन है किंग गारी घुमा एक्शन फिल्म की तरह बंदू गाडिया कहा से आ गई लड़की वाले इंतजार कर रहे हमें जाने दो चुक चाप गारी चला भाई पकाड लिया उसे और ले उसे बताव वाले चला खाई मिगने ज्ड़ उसे कर कक ले सब्ताव के लिगाना वाले टारी आपने पिर आपको तर अाँ नाँ! तर आपको तर आपको ए्ट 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 भूब कर दो! एस्ट में कॉलकत्ता, वेस्ट में अमची मुंबाई, नौर्थ में लद्दाक कश्मीर, साउथ में कन्या कुमारी, जैसे दुनिया भर में फेमस हिंदुस्तान, वैसे ही दुनिया में फेमस रगुरोकडे की श्यान, बीच में ये किंग कहां से आया? एकिंग, मारत आदी से! क्या बात अभी तक नहीं आए? कहीं ट्रैफिक में किसी से मार पीट तो नहीं हो गई? मार पीट? मार पीट हुई तो वो खुद ही पिट करा जाएंगे. गलत नमर लग जाएंगे, तो माफी मांग कर फून कट कर सकते हैं, लेकिन अगर गलत आदमी को छेड़ोगे तो दफन हो जाओगे. शरद भी ना, कहां रह गए? अब आ रहे हैं, भाईजान कौप से इंतिजार कर रहे हैं? भाईजान? उनके सिवा हमारा दुनिया में कोई नहीं, उन्होंने ही हमें मामुचान के पास बढ़ाई के लिए भी जाथा. तुम्हारे भाईजान करते क्या हैं? उनका इंपोर्ट एक्स्पोर्ट का बिजनेस है. चलिए, आपको मिलवाते हैं उन्हें. भाईजान? भाईजान, ये हैं शरत सौफ़वेर इंजिनियर. शरत, ये हैं हमारे भाईजान ग्याने शुर्ट हादवेर इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनेस में. अब ही पता चल जाएगा कि ये शरत है ये रगुरोकड़ा ये रगुरोकड़ा नहीं, शरत है. अब ही पता चल जाएगा कि ये शरत है ये रगुरोकड़ा. भाईजान? शरत? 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 अरे शिवानी, ये हमारे लिए 20% पर काम करने वाला रगुरोकड़ा है. ये मकार कोई शरत नहीं है. ये क्या कह रहे हैं भाईजान? इन्हें मामुचान के दोस्त, सेक्रेटरेट वाले गुपाल जी ने भेजा था. हम इनके ओफिस तक जा चुके हैं. कितनी मुश्कल से इन्हें पसंद किया और आपने सारी महनत पर पानी फेड़ दिया. अगर किसी लड़के को पता चल गया कि हम आपकी बहन हैं तो कोई शरीफ लड़का हमसे शादी नहीं करेगा. इतने वक्त तक हम यही जुदाते रहें कि हमें गुण्डों से नफरत है. पड़ी मुश्कल से यह मिला था और आपने इस पर गंदान दी. बिल्कु लखल नही गंदी गीरी की. अरे इसके मुपर पानी का चीटा मार करोश में लाओ. शरत आप ठीक है? इसे रखो. लेकिन आपने तो कहा था कि आपका बिजनेस है, तो यह गन किसलिए और यह रगुरोकडा कोन है? शेहर का मश्चूर बनपाश है. हम कुछ समझे नहीं भाई. और समझ भी मात. हार्डवेर वाले के साथ हमारी एक जरूरी मीटिंग है. हमें वहाँ जाना है. चलो रहे. बिल्कुल सही का. स्लाव kissing, हमें वह वह क्या लगा रखा है? कहा है वो? वह कोई राजकुमारा जो अभी तक सो रहा है. जगा ओ इसका मीने को. जाओ. आऑँ. आँप. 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 आँठाओ इसे. ताकत रही है क्cen? क्या तुम लोग भी सुबह-सुबह अरे पाटनर तुम सुबह-सुबह कमिशन के लिए पहुँच गई या यकीन नहीं हो रहा था तुम जपराओ या रगो तुम साड़े साथ बजे कहा थे काला चौकी पुलिस थाने पुलिस थाने में क्रेडिट कार्ड की वसुले में एसीप के साले साब को पीड दिया था इसलिए रात बार लॉक अप में था अच्छा एसीप रमेश को कॉल करो रे अहां भाई रमेश तुमने किसी रगू रोकडा को अंदर किया था क्या सिर्फ अंदर नहीं किया अच्छा ये बता जब तुमने उसे छोड़ा तो कित्रे बजे थे अमने उसे ठीक दस पैतालिस पर छोड़ा था पक्का ना एकदम पक्का या रखू सारी रात उन्होंने लॉक अप में तुम्हारा बैंड बजाया तब तुमने उन्हें क्यों नहीं कि तुम हमारे आदमी वो छोड़ देते तुम्हें आपको लगता है कि हम जिन्दा बचते जबर्दस्ती की गर्मी दिखा रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है ये दोनों इतने हू बहू कैसे हो सकते हैं अरे मैं बताता हूँ ना भाई इस बार की दिवाली वाली रात को मैंने हिंदी फिल्म देखी थी टीवी पर उसमें एक रईज घराना होता है भाई उस घराने में मननत के बाद दो ट्विन्स पैदा होते हैं ये ट्विन्स बोले तो जड़वा बच्चे भाई अब ए चांदान में पला जिसे हमारी छुटकी ने पसंद किया और वो शरद है जरा अपने शरद का पता तो बताना अरे हमने उसे रगूरोकडा समझकर उसे बुरा भला कह दिया था जाकर उसे माफी मांगेंगे अरे आप यहां पर नए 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 नैं नावकरी से निकल वाकर पेट नहीं बढ़ा तो घर चलिया है हम आज जोड़ते हैं हमारा नाम और पीच्छा छोड़ते हैं दुनिया में तुमी एक शरद हो क्या रगूरोकडा भी तो दो हो सकते हैं अरे इसलिए तो काली चौ कुछ नहीं कर सकते हमारी दादी जान नाभी ना और दादाजी बेहर हैं यह तो काउं की बात निकली दादी देख नहीं सकती दादा सुन नहीं सकते और जणाव की अखल कम है यह खांदा आभी के लिए बनाए सा है अरे वेटा यह लोग कौन हैं दोस्त है हमारा नाम वैसे एकदम से तुम सारे दोस्ति यहां कैसे शरत को देखने के लिए लड़की का भाई आपके घर आ रहा है जब जब उन्हें तुम से मिलना होगे तुम यहां पर गुसोगे अरे ललू यहां है यान रहे मैं अंधी हूँ यह बहरे यह उन्हें पता ना चले लड़की वाल जल्दी जल्दी आरे जल्दी करो अरे भाई आप यहां कैसे अरे आपको इंतिसार भूर आ रहा है वो क्या है अमने जो आपके साथ किया उसका में बहुत अफसोस है कोई बात नहीं भाई इसलिए सोचा कि आपसे माफी मांग ले और आपके घरवालों से भी मिल ले यह कौ मिन्दा इसलिए माफी मांगने आए अरे आप खड़े क्यों है बैठ जाईए अरे शरत तुम हमारे पास बैठो हम अपने बच्चे की तारिफ नहीं कर रहे हैं लेकिन यह हीरा है हीरा बड़ा ही नेक दिल है बिलकुल बिलकुल दादा जान दादी जान हमने शरत के लिए रिष्टा भेजा था ना उसे कैंसे लिए समझो उन लोगों ने शरत को बहुत गालिया दी उसने आपको नहीं बताया लेकिन हमें बता रहा था भूल जाईए उससे भी बड़ी आरिश्टा देखेंगे हम उसके लिए अरे गोपाल आप नारास की होते है होने वाली बहु क अब भाई माफी मांगने आया है जी गोपाल जी नमस्ते अची तरह सोच समझ कर बोला करें आप अरे मैंने क्या कहा खैर ये कौन है ये भी शरत है जी हाँ ये भी शरत है शरत की आवास बदल के से कई हमारा ललू कहां है हमें सोच समझ कर मामला संभालना पड़ेगा अरे जनाब आप तो सिर्फ नामों से परिशान हो गए है हम तो चेरे देखकर परिशान हो गए थे इसलिए तो भूल कर बैठे शरत तुम्हें देखकर एक बात दिमाग में आ रही है तुम खूबसूरत नाजवान हो तुम्हारे लिए भी एक लड़की देखता हो अरे चुपक हमारे शरत के लिए इससे अच्छा रिष्टा देखोंगे हमें धक्का क्यूं दे रहे हैं लड़का दिखने में स्मार्ट है इसलिए हमने दूसरे रिष्टे की बात की आखिर इसमें बुराई क्या है आप हमें सूट बुट में देखकर शरीव आदमी समझ रहे हैं बताओ क्या कर दोगे तुमेरा अरे यह तो चलिजबर उतरा है सुन गोटिया इन्ने को पाल जी को समझा कर भेज दिया है कोई मुबारक दिन देखकर तारिक पकी कर लेते हैं आप क्या कहते हैं दादा जान बिलकुल बिलकुल अरे आप हर बात दो बरतमा कहते हैं शरत कुमा जरा आईए ना बाते मिलते हैं अच्छा बिटा अच्छा अरे तुम्हारा साला तुम्हारे साथ चल रहा है उसे तुमसे ज़्यादा तुम्हारे दोस्त पर दिल्चस्पी है इतनी दूर की भारी भरकम बाते अगर सोचेंगे तो गलत फैमी में ही निकल लेंग के छोड़े भाई ने अरे नहीं हमने हैं आपने हमें तो यकिन नहीं हो रहा कमाल है बेमी साल देख लिया तुम लोगों ने शरत एक इंजिनियर होने के बावजुद फन की कदर करना जानते हैं और वो कमीना रग रोकड़ा फन की कदर क्या जाने हैं वो कमवक्त आदमी न आपने देखा भाई दो नो भाई भेन पूरे ड्रामे बाज है कैसे गालिया बख रहे थे आपको आगास भले उन्होंने किया हो अंजाम तक में ले जाओंगा शरद और अगु के चकर में डाल कर ऐसा घुमाएंगे कि हो जाएगा उनका भेजा फ्राइब पाकिस्तान पर और पचीस लगा दो अरे क्या है हम भागे जा रहे हैं क्या चब देखो पैसे पैसे करते रहते हो अरे दादू इसके घर में बोन करके भेजों की पैसा दे और अपना पार्सा ले कर जाए ले जाओ अरे दादू हमें 50,000 अभी चाहिए थे पिछला उधार अब जख दिया नहीं है तुम्हें पैसा नहीं दूंगा नहीं दूंगा तो फिर हम किसलिये जिल्दा है आपके सारे के सारे पैसे लोटा देंगे अरे शवीग भाई हम 50 बेज रहें पचीस यहां लगाओ पचीस वहां यह क्या भाई अब सब तक हम इसको जहलते रहेंगे जब तक पैसा नहीं मिल जाता तब तक क्या बात है किंग जिन्दा है अभी बहुत बड़ी खुश खबरी सुना ही तुने कि हमारा भांजा किंग इसी शहर में है तलाश जारी रखे जारी रखे सुनो दादू, हम आपके सारे के सारे पैसे चुका देंगे और आज हम लोग खुश है मनाएंगे खर्चे के फिक्र ना करें, फिल खोल कर खर्चा करें अरे वो यकीनन मिलेगा आखिर वो जाएगा भी तो कहाँ समझे वो हमारी खैद में है सारे कम शिवानी, क्या बात है भाईजान बहुत खुश लग रहे हैं? हाँ, बात है ही खुशी की पता है, हमें लग रहा था रगू रोकडा डबल रोल खेल कर हमें चुना लगा रहा है लेकिन हम गलत थे, वो दो ही हैं जमीन आसमान का फर्क है दोनों में हमने उन्हें इसलिए चुना कि हमारे खांदान में घृल मिल जाएंगे जितनी जल्दी हो, तय कर दे फिर क्या डोल बजा दिया लेकिन एक मुश्किल है, मोरत एक घंटे में निप्टागे एक घंटे के अंदर? हलवाई की दुगान से मिठाई खरीदनी है क्या? कुंडली के हिसाब से, सगाई जल्दी हो जाएगी, तो ही भला होगा एक घंटे में कैसे होगा? कोई दूसरा वक देखें दूसरा मोरत अभी नहीं है, नहीं तो मुश्किल हो जाएगी ए पंडिक, तिरा दिमाग खराब हो गया है क्या? एक लगाऊंगी ना, तो अगल चिकाने आजाएगी गुस्सा नहीं, गुस्सा नहीं बेटा, बात यह है कि अगर सगाई वक्त पे नहीं हुई ना, तो गलत्फेमी पैदा हो जाएगी सच कहूं तो, अगर मौरत निकल गया तो जो पहला बच्चा पैदा होगा वो अपने मामू जन को खा जाएगा? अरे, मैं कोई मलाई कुल्फी हूँ, जो पैदा होते ही मुझे खा जाएगा? देखे, इसे मामू मुसिबत कहते हैं, आपकी जान को खतरा है कौन है वो, जो हमें मौत के मुँ में लेकर जाए? छोड़िये ना भाईजान, आप भी कहाँ इंसल हो जो है? ठीक है, लेकिन चांस भी तुन्हें ले सकते हैं, अगर इनकी बास हाच हो गई तो, तुम शरत को यहीं बुला लाओ उन्हें ये सब बता दें क्या? अरे, उसे ये सब बताएंगे, तो वो सवालों का पहाड खड़ा कर देगा, तुम किसी भी बहाने उसे यहां बुला लो, बागी सब हम देख लेंगे अरे, हमारी मौत की घंटी बजने में सरफ 30 मिनट बागी है, पता नहीं वो दफ़ता से निकला भी है नहीं, तुम क्या मेरी मैयत उठाने के लिए खड़े हो, निकलो यहां से भाई, शरल भाई इस तरफ आ रहे हैं ये सब क्या है? आते ही सबार शुरू कर दिया, तुम्हें माली की कसम है, अब चाहे जो भी हो जाए, आदे घंटे तक तुम कुछ नहीं बोलोगे आँ, उपराली की कसम दिया तुम्हें, अब हम तुम्हें बताते हैं पंडी जी ने आपकी कुणली देखी और कुछ बताया कि अगर तुम्हारी सगाई तीस मिनट में नहीं हुई तो आपकी जिन्दगी में राहू के तु दाखिल हो जाएंगे और आपको जंगल का रुख करना पड़ेगा जानते हो वो राहू कौन है, वो रघू रोकडा उस 420 घटिया डुप्लिकेट से बचने के लिए ये एकदम से करना पड़ रहा है अरे हम जानते हैं जी जा जी आप परिशान हो रहे हैं, आपके घरवाले शामिल नहीं हो पाएंगे, लेकिर फिकर मत कीजिए, हम उनको बाद में बुला कर सखाई कर लेंगे अरे आपके हुँँँँ के चक्कर में मुबारा घड़ी निकल जाएगी, गुरु रसम शुरू कीजिए अरे मंगलम मंगलम बंडरी शाय, मंगलम बंडरी शाय, मंगलम बंद कर दिया, जल्दी सारी रसम अदा करें आप जब हम कहें तो वदू नमा कहना श्री गड़े शाय नमा, वो नहीं नमा बोलो नमा, बाई साब क्या दुला गुंगा है यह क्या मुसिवत हो गई, अगर दिल में नमा कहें तो तो देर क्यों कर रहा है, चल जलेगा, शुब शाय नमा, अब एक दूसरे कौंग उठिया पहना ये, अरे चलो श्री जल्दी से पहना दो, आरे वावा चलिया हो गया, अब आप इसे पहना दीजिए, अरे पहना ये अरे श्री वादी, अगर इसने मूद खोल दिया तो जंगल की आग की तरह खबर फैल जाएगी, इसे फिल्म दिखा के लाओ, ये तो बहुत ही पॉपलर कर लाकार है, पहले सीरियल में आक्टिंग करती थी अब फिल्मों में करती है, तिस्टरा मत करो, फिल्म देखो देखर वो मुझे सॉफ्ट एर कंपनी का मालिक समझा, शादी वाले दिन खाना किला के हमें मतर का देना, हमें अच्छी वाली साड़ी बीचाइए, आप साड़ी मांग रहे हैं, और हम दस साल से एक लड़की मांग रहे हैं, वो आप लोगों ने अभी तक तलाश की क्या, क इतनी अच्छी लड़की थी, लेकिन आपने का गुंडों का खांदाना ये पहली रात थाने में होगी, भाग गए वो लो, उन्होंने कहा था, उन्हें समझदा लड़का चाहिए, तुमारे पस अकल कहा है, क्या कह रही हैं, समझदा नहीं होते तो शरत जैसा रिष्टा मि हाँ, हमारी बहन, आपकी बहन ने कॉल किया, तब ही तो आये हैं, फिर वो जो आया था, डबल रोल वाला भाई, रगु रोकडा, वो आपसे कुछ कहना चाहरा था, आपने ही कसम देकर मुह बंद कर दिया, अगर हमें हमारी दक्षिना मिल जाए तो हम चले, आप जड़ा हम हम अभी आते हैं, अरे रे रे पंडी जी, सगाई गलत आदमी से हो गई है, अब तो इसका कोई उपाय नहीं है, ये ना मुम्किन है, अगर दुलहन मौजूद नहीं है, तो उसकी जगे पो उसका भाई खड़ा हो सकता है, इसलिए अगर आप चाहें तो दुले को नहीं होई तो आपको भी शादी के बाद जंगल में घूमना पड़ेगा, पूछें इनसे, बताइए पंडी जी, लेकिन शीवा नहीं कहा है, फिल्म देखने गई है, अरे हमारे खांदानी रस्म है, अरे आप पैनाएंगे तो शादी आप से करने पड़ेगी, अरे ये सिर पीटे जाएंगे, नहीं बताएंगे, तो भी पीटेंगे, चूले में जाएंगे, ये मर्दों की सगाई, ये बात हमारी समझ में नहीं आ रही है, अभी तो आगास है, आइस्ता आइस्ता सब सब जाओगे, भाई, रगुरु कोड़ा बहुत खतरनाक चीज है, बेहन उसके साथ अकेली हमें जल्ली चलना चाहिए, अच्छा शरच जी, माफी चाहते हैं हमें किसी वी आईपी से मिलने जाना, इसलिए आप घर चाहिए, राहु के तुसे, हाई, कहां चले गए थे आप, कुछ जरूरी काम याद आगया था, वो पूरा करने गया था, हे, कोई भी शिवानी से कुछ नहीं कहेगा, हे, कौने बे, भाईजान, आप यहां क्या करें, बाहरा, हाँ, बाहर चल बाहर, ओके, हम अभी आते हैं, फिर से क्यों, इधर तो आ न, क्यों कमबक्त रखो, वहाँ इतना कुछ हो गया और तुमसे मूह तक नहीं खोला गया, और हमारी बेहन से सगाई कर ली, तुमने बताया क्यों नहीं कि तुम शरद नहीं, रगु रोकड़ा हो, आपने मुझे बोलने का मौका दिया, बात तो सही है इसकी, हमसे भूल हो की शरद और तुम, तोनों हूब हुओ इसलिए गलती हो गई, जब से आपकी बेहन को अंगूठी पहनाई, वो हमारे दिल में बस गई है, दिल कोई किराय का मकार नहीं है, जब चाहा बदल लिया, हम खुद आपकी बेहन को बता देते हम शरद नहीं है, रगु रोकड़ा ह देखो, हमारी बास सुनो, अब जो होना था वो हो गया, इसमें नहीं तुम्हारा कुसूर है ना ही चुटकी का, ये सब मेरी गलत वहमी और कसम की हरकतों की वज़े से हुआ है, हम तुमारे लिए खूब सुरत लड़की की तलाश करेंगे पहले खुद का बेंड बजाओ, फिर हमारा बजाना कैर वो छोड़ो, हमने 20% पर तुम्हें शहर दिया था ना, एक काम करो पूरा ही ले लो चांद से मार डालेंगे, क्या कहते हो एक बात याद रख, हमारे खांदान की रसम के मताबिक सगाए मतलब आदीशादी आप रिष्टा तोड़ने का सवाल पैदा नहीं होता अगर बीच में कोई भी शरद वराद आया तो उसका पारसल करके मैं तुम्हें भेज दूँगा यह बात भेजे में घुसा ले शिवानी का होने वाला शौर सिर्फ रगुर रुकडा और कोई नहीं भाई जान अब यहां क्या कर रहे हैं आप दरसल हम बात कर रहे हैं आप क्यों परिशान होते हैं वो खाला जान है ना उन्होंने का आई कि हमें तुम्हें सगाई वाले रोज फिल्म देखने के लिए नहीं भेजना चाहिए था इसलिए हम खुद तुम्हें लेने के लिए आए हैं आप भी कैसी बातों पर रिखिएंग करते हैं हम शॉपिंग के लिए जा रहे हैं अब घर चले जाएं शरत चले तुम बात नहीं समझ रही हो शरत अरे शरत को यह सब पता चला तो वह बेहोश हो जाएगा सोट समझकर कदम उठाना पड़ेगा कदम ही क्यों भाई पूरा हाथ उठाते हैं आज आप काफी टेंशन में लग रहे हैं सर आप कोई धुन बना रहे हैं क्या मनसूबा बना रहे हैं कैसा मनसूबा उस रगू रोकड़ा और घ्यान से पदला लेने का इतनी जल्दी अब आपके पास सुजानी के लिए बचा ही क्या है तो मैं नहीं पता इंतिकाम क्या होता है इंतिकाम के चकर में रोजगार चला जाएगा छुब करो जुआला मुखी से धिमाग उबल रहा है हम धुन नहीं सोच पा रहे हैं अरे आप कब से धुन सोचने लगे सेर इंटरनेट है ना गूगल पर सर्च किया बस करो ताने मार मार के घुसा ना दिला आपकी बात समझ रहा हूं मैं इंतिकाम की दर्द को हम पहचान सकते हैं एए चलो चलो साइड हो जाओ यहां कोई सेल लगी है क्या कहिए क्या बात है यह शरद है रगूर उकड़ा है समझ में नहीं आ रहा है भाई नाम क्या है इसका किंग किंग आप उसे नहीं जानते हैं बुरे शेहर में उसका खौफ है लाजा चंदर परताब वर्मा हम उसे ढून रहे हैं भाई जरा साइड में आना एक मिनिट के लिए इतने नाजुक मामले में दखल क्यों दिया भाई मैंने आपको जो नवाब खांदान की कहानी सुनाई थी ना उसमें जड़वा नहीं बलकि तीन बच्चे पैना हुए थे खामोश रहेगा एक है शरद बाबू दूसरा रगू और तीसरा किंग बिलकुल साही चेंग के अलाबा दो और लोग है यह इनको पता नहीं है यह लोग शरत तक पहुंचे इससे पहले अगर हम रगू को इन तक पहुंचा दें तो अपना शरत महफूज और उस रगू का खेल बिलकुल साही तो बात समझ गए अगर हम किंग को आप तक करना चल रहे हैं ए शिवानी हमें तुम्हें एक दिल देला देने वाला सच बताना है बताए भाईजान अरे भूल से गलती होगी और हमने रगू को शरत समझ कर तुम्हारी मंगनी उसके साथ करा दी क्या हाँ शिवानी असल में उस रोज ऐसा हुआ ना कि मतलब अब हमें रगू से शादी करनी पड़ेगी क्या नहीं नहीं क्या तुमारे भाई-जान तुम्हें बर्बादी के हवाले कर सकते हैं लेकिन फिर उस पंडित ने इस गलती को सुधार दिया है देखो तुम्हें किसी बात को लेकर फिक्र मन होनी की जरूरत नहीं है हम है ना हाँ पर र चलो शिवाने जल्दी से बता दें देख रगू गलती सही सही हमारी मंगनी तुमसे हो चुकी है तो अब शादी भी तुमसे होगी अरे अब तुम शरत वरत छोड़ो जो हो गया सो हो गया उसे हम बतल नहीं सकते हैं अच्छा हमारे यह दस्तूर है कि मंगनी के बाद होने वाले बेनोई को दावत देते हैं अब जल्दी लेकर आएगा जल्दी करें लाइए दीजिए यह लीजिए पीकर देखें होश उड़ जाएगे अरे यह अम्रित है असले अम्रित कुछ हुआ नहीं से अरे दादू आपका पांच करोण बोरे में आ गए और यहां से यहां से और रहो रहो जल्दी खोलो को अरे जल्दी को बाद अनु नो चलो कोडि खोलो हमारा सुदब ही घूट जाता अब भाय मीं में कैसे आगये हमने कहा था कि होश में रहना उसे बोरे में डालना हैं और तुमbayर गर यह में Anyone लैक तुमने मिट डाल ओगा है कि आहाए कमबक्त हम सब को चूना लगा कर भाग गया हम खुद उसे पकड़ कर लेकर आएंगे चलो रहे तुम यहां से तब जाओगे जब किंग यहां आएगा तुम ज्यान को धंकी दे रहे हो जब देखो गन की दुकान खोल लेते हो दिमाग है भी या नहीं अगर हमारा खेल खतम कर दोगे तुम लोगों को किंग कैसे मिलेगा यह आप क्या किरें भाइजान हम बार बार नहीं बता सकते तुमें जो ठीक लगता है वो करो लेकिन रगु को पकड़ो सुनो तुम बेवक दो घंटों तक होश्ट नहीं आना चाहिए बस हमें वह टेकनिक नहीं आती हम तो फटका मार देंगे फिर चाहे वह जी है या मरे तुमें आता क्या है पेवकूफ कहीं का वह आ रहा है चपचाओ जल्दी करो चल्दी जल्दी करो ना जल्दी चुपा हां परसन निकालो जल्दी करो गया कमबक्त विल्कुल सही वक्त पर आई हो एक मिनट भाईचान इनकी हिम्मत कैसे हुई आपको पकड़ने की अरे रे रे यहां को इनसान होगा तो बात करूगी ना उससे इन लोगों से हम बात करते हैं तुम रुको ए चश्मेश यह लोगेंग अभी जो करना है कर पराद भी बहुत चैप्टर है हां बाद में कहना मत कि अपने बताया नहीं है संपते से अच्छा हुआ ले गए अब अबारा सरदर्थ खत्म हो गया जाकर उनसे पेमिन ले करा तो अजार के नोट ले करा ना ठीक है भाई इस सब कौन है हमें छोड़ दो यहां के लोगए अब अब हम क्या करें अरे रुखिए रुखिए पहले के भटके भूल गए है कौन है याँ पर आई ये किंग आई ये इन लोगों ने किंग का नाम लिया तो इने मार-मार कर सुला दिया तुमने किंग का नाम ले तो चीर डालेंगे हम ये बात अच्छी तरह जानते हैं तुम किंग नहीं हो लेकिन अगर हम तुम किंग के जगे पहुचा दे तो हमारे सारे मसले हल हो जाएंगे वो भी पूरी तरह से तो तुम्हें कुछ दिनों के लिए किंग बनना पड़ेगा किसलिए किंग बननू? एक करोड रुपियों के लिए बात पैसे की नहीं है देल की है समझे अगर आपका काम सही है तो जरूर सपोर्ट करूगा हम घलत काम करते ही नहीं बीवी बच्चों से दूर जानवरों की तरह हमिन गुंडों के बीच कैसे जी रहें अब तुम्हें क्या बता है? हमारे भांजे किंग का लिया हुआ कर्जा हमारे गले का फंदा बन चुका है हम आपकी तकलिफ समझ सकते हैं लेकिन मान लिजे अगर कहीं से असली किंग निकल आया तब क्या होगा? किंग नहीं आ सकता, कभी नहीं पर क्यों नहीं आ सकता? वो इस दुनिया में नहीं है क्या कहा? इतने दिनों से हम से जोड़ बोलते रहे क्या हमारे करजा चुकाओगे आप कहरों किंग है ही नहीं अरे दादू छोड़ो हमें अगर आपको ये बात पता चल जाती तो क्या आप हमें छोड़ देते? आप रगु की मदद से आप लोगों का करजा चुकाने का मौका मिला है इसलिए बता रहे हैं आप सच बोल रहे हैं इसका क्या सबूत है आपके पास गोपी ये किंग की मौत का चश्मितीत गवाह है बताओ इन्हें डेट सेटिफिकेट और डेट बॉड़ी का फोटो किंग की मौत के बाद हमें लगा हमारा खांदान खत्रे में है इसलिए हमने ये बात अपने तक रखी रगो बेटा अगर आप मदद कर दें तो शायद हम कातिल तक पहुँच भी सकते हैं प्लीज आपका काम सही है हमारा दिल राजी है डिल तै है भाईजान शिवानी जी शरत तुम उस मंदिर में क्या कर रहे थे हम हर शनिवार को मंदिर जाते बताया था ना बस वहाँ पहुचते ही किसी ने हमारे सर पर पीछे से मार दिया जब आग खुली तो यहाँ पर थे अरे ये तो हमें भी पता है अंदर क्या हुआ ये बताईए मैं ज़्यादा तो नहीं बता सकता उनसे हमने डिल की है अगर किंग की एक्टिंग करूँगा तो एक करोड मिलेंगे हम तो वाकरी डर गए थे तुम्हें डरने की ज़रत नहीं है शरत भाजजान चली उन्हें बता देते हैं कि ये रगु नहीं शरत है अब तुम भी शरत की तरह बात करने लगी तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है उन्हें शरत रगु से कोई मतलब नहीं है उन्हें सिर्फ किंग का डूप्लिकेट चाहिए वो लोग जैसा बोल रहे हैं तुम वैसा करते जाओ हम लोग रगु को यहां लेकर आएंगे और तुमे ले जाएंगे तो हम दफ्तर जाकर चुटी लेते हैं अरे तुम ससराल की दावत में आयो किया वो तुमें नहीं जारे देंगे क्यों ना जाओ हमने क्या किया अरे समझा अपने मासुबर लाको असल में मसला ये है कि तेखिये बड़े बाई वो रगु बहुत ही शातिर दिमाग है वो दो दिन में सब कुसाफ करकर यहां आ जाएगा क्यों आ जाएगा हमारी बेहन उसकी कमजÓरी यह इसलिए वापस आएगा तो बेहन को भी साथ ले जाएगे अब वो क्या है वो हम से बहुत प्यार करती है हमारे बिना कही नहीं जाएगी हम पहले सही परिशान है क्या हम रगु को किंग बनाकर उससे उसके मुकाम तक कैसे पहुचाएं और तुम चाहते हो कि हम पूरा सरकस वहां ले जाएं आप बेफिक्र रहें हमारे पास एक सभर्दस्त मंसूबा है आप बेफिक्र पास एक सभर्दस्त मंसूबा है आपके वालिद में खुदकुशी की थी, उनकी रूह को इस तरह सुकून नहीं मिलेगा अगर आप वाकई उनकी रूह को सुकून देना चाहती हैं तो हमारा मानना है कि इस सबसे बढ़कर आपको कुछ करना होगा और वो सिर्फ आप ही कर सकती है ये 20 लाग का चेक अप आज है जमा करा दीजिएगा यकीन रखें भावीजाँ, इसलिए हम ये सोच रहे हैं कि किंग के नाम पर रियासत के सारे धार्मिक जगों पर गरीब और यतिमों को अनाज बातें कैसा रहेगा तो बटवा दीचिए करीब 10 लाग रुपए खर्च होंगे ये कोई जादा दो नहीं है आपने तो हमारे मू की बात ही छीन ली है उसकी जरूरत नहीं और वैसे भी हमारे किंग की कोई कीमत नहीं लोगों की दुआई मिलेंगे भावीजान याकीन रखिए किंग ज़रूर वापस आगे पापाजी आ गए पापा इसलिए परेशान हो किंग वापस नहीं आए इसके लिए परेशान हो अब तुम लोग पुछ बताओवगे कि नहीं घुमा करको बाते मत करो के आउना आई दो आउने लेकिन ये आएक़ तो आजब रोती है हम अब रोने की जरूरत नहीं हम तुम्हारा दर्श समझ सकते हैं, काले जी आ गया अरे बिटा, ये तुम्हें क्या हो गया, ये सब क्या है बिटा, तुम्हें क्या हुआ है सुरी मैडम, ये किसी को पहचान नहीं सकते, नहीं कुछ बोल सकते ये आप क्या कह रहे हैं इनकी ये हरत अपजी नहीं की होगी आप इन पर इतना गलत इल्जाम क्यों लगा रहे हैं कि इनके साथ उत्तरांचल में हादसा हुआ था हमारा नाम डॉक्टर ग्यानेश्वर काले है और ये हमारी भेन शिवा निकाले नमस्ति नई दवाओं के लिए जड़ी बूटी खोजते वक्त हमने किसी के करहानी की आवाज सुरी जब हम वहाँ पहुँचे तो हमने देखा कि आपका बिटा मौस से लड़ रहा था हमने कुदरती जड़ी बूटीयों से आपके बेटे का कई बहिनों तक इलाज किया और फिर ये जनाब आए और इनोंने पहचान कर हमें यहाँ लेकर आए मैडम किंग के खोने का और आपसे दूर होने का गम हमसे बरदाश्ट दीवा और हम जंगलों में दिन रात भूखे प्यासे तब तक भटकते रहे जब तक हमें हमारा किंग नहीं मिल गया अंग्रेजी इलाज को अलोपेथी कहते हैं जड़ी मूठी के इलाज को आयुरवेट कहते हैं उसी तरह कला के इलाज को आठ थेरपी कहते हैं आपने हमारे बज्चे की जान बचाई क्या इसके बिल्कुल ठीक हो जाने तक आप यहीं रुख सकते हैं कैसी आपकी मर्जी जब तक यह पूरी तरह ठीक नहीं हो जाते हम कहीं नहीं जाएंगे बाई साब प्लीज इनके रहने का इंतिसाम करतीजिए जी बेहतर आये जिला आये जाहिए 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 तो भाई गोपी मोहन तुमारा कप्टी छलिया दिमाग और शर्म पूरी फीचर फिल्म यहां कल से चलेगी बताओ ये कौन है मा है ये कौन है बड़े पुपाजी क्या बात है पेटा अब बताओ ये कौन है मजले पुपाजी और ये कौन है चोटे पुपाजी हाँ पहाँ कि लिगाता है एक बार हम सबको यकीन दिला दें कि रगु ही किंग है फिर आपका सारा गर्जा चुका देंगे क्या अब हमें कोई बात पही करनी सुने अपाची यह ड्रामा और नहीं कर सकते हैं कुर्सी पर बैटे बैटे लंग्डे हो जाएंगे एक तरफ भायजान की सड़ी हुई हैं हम तुमारे जिस्म की मालिश कर देंगे क्या बोलते हो आज आर्ट थेरीपी के सेशन का आखरी पड़ाव है सब कुछ बिल्कुल ठीक ठाक हो जाए और इलाज में किसी तरह की रुकावट ना आए उसके लिए आखे बंद करके सभी हमारे साथ कहें घणपती बाप्पा अब आंके खोल लीजिए अब कौन है हम जय सूरिया एक मश्यूर मुजिक डिरेक्टर यहां हमारे बेगर जो ठेरपी चल रही है उसके हम एंबी हैं क्यों है ना जी बिल्कुल मैडम यह हमारे मास्टर जी है अगर सपर्ष का पता चल रहा है और साथ वा सूर लगा दिया तो रोगी के पैर तो बेकार तो है ही हमें चूने से महसूस नहीं होता इसकी जाच करना हमारे काम है बिटा यह कहां जा रहे हैं क्या करेंगे आप जरा पीशे अटेंगी पता चला आप भी पीशे अटिये चलिए ठीक है पता चला नहीं कुछ पता चला जरा भी नहीं यह और थेरिपी नहीं बदली की आग थेरिपी है हां चोट लग रही है आप रो रहे हैं रो नहीं रहे मास्टर जी आपकी मेहनत और महबत देखकर आखे भरा ही मेरी मास्टर जी कह रहे हैं कुछ हैसास नहीं हो रहा हम सात्वा सुर्गाते हैं वक्त क्या है दस बीस मनोस घड़ी है जो काम मुबारक घड़ी में होना चाहिए अगर उसे ना मुबारक बंच में हुआ है तो मरीज चीग और इलाज करने वाले माजूर तो करोगे जल्दबाज अजी हर्गेज नहीं करते कल मुबारक घड़ी में हिलाज करेंगे यह तो सिर्फ एक जलक थी बदले की आज की कल देखना मौत का राण मिलते हैं ब्रेक के बाद अरे मेरी माप आपरे बाप का अजगे रहे हैं इतना पीटने के बाद मुझे दूआ याद नहीं आई अग गुसे में जब लोग होते तो ऐसे ही कहते हैं इसलिए जबान फिसल गई आप लोग तो ऐसे देख रहे थे जैसे वहां पर चौके चक्के लग रहे हो पेर पे स्कोरबोर छप गया है जड़ा देखो तो हम आपका दर्द समझते हैं भाईजान से कहे कर हम रगू की बारात निंकलवा देंगे पूरा जसम लाल करवा देंगे उसका क्योंकि उसी की वज़े से हम हमेशा भंसते हैं पेशरम नौलैक देहा रगू रोकड़ा की ज कुछ हो रहा है मज़ा आगे ना अब चलें अभी का हुआ अभी तो ग्यान बाकी है जिसने दूप में खड़े करके हमारी पेंटिंग मनाई थी उसके बाद शिवानी भी तो है उसमें क्या किया देखो कि इतना काम छोड़के भी हमारी यहां आने की वज़ा है सिर्फ और स सौब दें और हमसे माफी मांग लें तो यह मामला हम यहीं रफादफा कर देंगे कई यह क्या कहते हैं कि यह क्या कहा हमारी बेहन के बारे में माफी मांगते हैं बक्ष दीजिए जराब इसने पैर उपर मारा था ना फिर आपने इसके हाथ के तोड़ दिया इसे काया कचोरी लॉक कहते हैं यह लॉक संभलकर लगाना पड़ता है अगर जरा से भी गलती की तो इनसान सीधा हो आप दूसरे पर हम कोशिश करें हाँ बिलकुल करके देख लो दूसरा पर राइप उठाले बर नहीं है तोड़ लाले जा अरे दो चार मरीजों को मानने के बाद ही इनसान डॉक्टर बनता है आपकर यह लगे रहे लगे लगे हम जिन्दिकी पर कैसे रहेंगे अगर जिन्दिकी में इससे बड़ा लॉक लग गया तो बिलकुल ठीक हो जाएंगे तब तक बिस्तर पर आराम फरमाईए रे भाई यह सब कैसे हो गया वो ऐसा हुआ कि मुरारी चला हीरो बने और जीरो बनकर रहे गया तुम तो खुश हो हाल हो गया अरे इनकी छोड़िये और किंग को ठीक करने के लिए अपना ध्यान लगाई है जी हाँ डॉक्टर साब वो मुबारक घड़ी आ गई है आप ठेरपी शुरू करें हम डांस देखते हैं यह बने हैं है ऩप्टर क्राइब है है तो तो गला हुआ यह थाँ अप्टर का तो थाँ अप्टर को बने है अभाई थाँ आए जढी हा lanz che thanking you तू'll जिस्टीर हो जिस्टीर हो और हो जिस्टीर फरार्फ जिस्टीर हो एक नो सबस्टेशार नगी कर से लुग ल॑ हो मेरी बात सुने एक पैर का ठीक होना और दूसरे पैर का खराब होना ये बात कुछ हजम नहीं हो रही है तुम्हें क्या लग रहा है क्या सोच रहे हो मां भाया अरे ये कैसे आ गया अब इसे हम कैसे समाल लेंगे बेटा मां क्या बात है बिना खबर की है ऐसे चले आए हमें सबकी याद आ रही थी तो हम चले आएं बही चुटे बही है आपको सप्राइज देने पुजा यह हमारी मा है नमस्ते और यह है भाई नमस्ते यह लड़की कौन है यह हमारी महबत है भाहिया मा आपको ऐतराज ना हो तो हम दोनों शादी करना चाहते हैं मैं और तुम्हारे भायजान तुम्हारी पसंद को कभी भी नहीं ठुक रा सकते लक्ष्मी आर्थी लेकर आओ बहु के आर्थी उतार ही है अन्दर आओ बिटा बाबा नकली किंग से हमारा कोई मतलब निये बस उसके भाई को मारना है फिर जितनी जल्दी हो सके किंग को चकमा देके हमें यहां से निकल जाना है तो आप किसी और को ले लीजे मासर जी की दो बेंट बजी हुई है अब वो क्या बजाएंगे अरे बाई किशोर क्या है हमें गोपी मौन के पास लेचलें कभी यहां लेचलो कभी वहां लेचलो रिक्षावला समझ के रखाये गया वैसे उनसे क्या काम है आपको हमारे पास ग अपना मूँ भी तुलवाना है क्या अब हमारा मूँ तूटता है यह उनका सर तूटता है यह खुद देख लेना ठीक है आप तो बड़े खुश होकर लोटे थे ना अब वो लोट कर कैसे आ गया क्या कहेंगे इसकी बारे में अरे मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है या तो यह अपपा जी काच को हीरा बताकर हमें धोखा दे रहा है अपपा ने अकेले पूरी जाइडान हणपने का प्लान बनाया है लगता है यह लूंगी कैसके डालोग मारे की वज़ा है उस रगु रोकड़ा से बात करो ना ए रगु रोकड़ा अपपा जी के ड्रामे में क किंग का रोल करके तुम हम लोगों को यहां पर बेवकूब बनाने हो क्या अगर तुम किंग हो तो हमें अपनी दस साल की उमर वाली वह बात बताओ जिसका इल्म सिर्फ हमें है और किसी को नहीं अभी फैसला हो जाएगा तुरंत यहीं पर अच्छा यह बता हुमरी साथवी साल गिराव तुम्हारे वालिद ने तुम्हें क्या तोफा दिया था अरे अकल के दुश्मनों इससे सवाल जो आप क्यों कर रहे हो पुलिस को बोलाओ यह अपने मूँ खोल देगा इसके गिरों को अंदर करवाएगे मत इल गुकर कर व्हुत कर दों हर क्या थो क्यों दो अंश्मना धुम्हा था होगा किरह ने उब फॉन्कित कि वा दोुर ना करता रहा है तो तुम ऐसे क्यों गूर रहा है जब हम दस साल के थे तब आप लोगों ने चोरी करने के जुर्म में हमारे पैर पकड़ कर हमसे माफी मांगी थी हमें याद है आपने पूछा था कि साथवी साल गिरा पर पापा ने क्या तोफा दिया था यह तल्वाइब आप यहां से अरे निकल ले चलो मस्टर जी जानते हैं क्यों दी थी आप जैसे जानौरों को मौत के घाट Nate क्यों मरवाया था आप लोगोंने हमें बता क्यों मरवाया था हमें तो मैं कुछ नहीं बता असल में वो काम गोपी मोहन ने करवाया था क्यों कि अथा बताओ हम गुड़ने बत्पास हो रूरे लेकिन कातिर नहीं है इन लोगों पर दहौस जबाने के लिए अपने जूट बोले है शरत बाबू आप डल लग रहे हैं रात को ठीक से सोई नहीं क्या पता नहीं ऐसा लग रहा है मानो दिल पर बूझ रखा हो सुबह जब आँख खुली तो सर पकड़ लिया ऐसे मामलों में यह सर चलता रहता है गब राये मत आदत पड़ जाएगी नाश्ता करें अरे आये फुफा जान नाश्ता कीजिए नहीं नहीं हम बाद में नाश्ता करेंगे अरे कह रहा हो तो आये न जैसे आखी फरसी एक घुट और उसका खेल खता बड़े फुफा आप भी नाश्ता करेंगे सुबह सुबह दादू का कॉल आया था पैसे नहीं दिये तो वो हमें फाल खाएगा किसी तरह भावी जान से कहकर एक करोण निकाल लो उसके मुँपर पैसे मार कर कुछ दिनों क के लिए उसका मुप बंद करवा देगे और तब तक हमारा काम भी हो जाएगा गुड़ मॉनिंग भाहिया गुड़ मॉनिंग आज़े आजाओ कर दिरी ुड़े इसराथ जुष। कुपी अरे सुनो भाई जल्दी जाओ और पैसे लेकर आओ आराम से आराम से जो स्पीनो इसे क्या देख रहे हो अरे मर गया रहे राजा बीटा बैया क्यों आई हो तुम्हें क्यों आई हो पर से बोलो क्या हुआ क्या करें वहां क्या हुआ यह सब क्या हो रहा था कोई मुझे कुछ बताएगा कुछ नहीं हुआ है कभी-कभी आर्ट थेरभी के मरीज को साइड इफेक्ट हो जाता यह वैसा ही साइड इफेक्ट था लेकिन इसकी ऐसी हाल है देखिए आप घबराईए मत यह आओ बिटा साहब जी क्या आपको पता है रगुन हमें कुर्सी से नीचे धकेल कर उस टेबल को एक जटके में उठा लिया फिर उस लड़की का गला दबा दिया क्या वो पागल हो गया है नहीं यह सब उसने नहीं किया तो फिर किसने के आप आज रात हम आपको दिखाएंगे कि यह कौन कर रहा और कौन करवा रहा है आपको पीने के बाद मीन नहीं आती है इसलिए भूतों के कहानिया सुना सुना कर हम लोगों को परिशान करते रहते हो अब कहाा निकर जा रहे हो हमें भी यहीं लग रहा है देखोगे तो खुछ जान जाओगे कहां है भूत इतनी लंबी लंबी भेक रहे थे यहां पड़ तो कोई भी रही है अभी हम लोग जिसे देख रहे हैं वो रग रोगड़ा है यह जो सामने बैठा हुआ है यह है रग रोगड़ा और इसके दर दाखिल हुई है किंग की रूँ क्या कहां किंग की रूँ यह कैसे हो सकता है अपनी मौत का बदला लेने के लिए उसकी रूँ भटक रही थी और वो अपने डुपलिकेट रगु रोगड़ा के अंदर दाखिल हो गई सुबा जब तुम सारे नाश्टा करने में लगे हुए थे तब हमारा ध्यान सिर्फ रगु रोगड़ा पर टिका हुआ था पूजा के आते ही हमने उसकी आँखों में दहकते हुए अंगारे देखे थे उसकी आँखे जौला मुखी की तरह लाल थी लेकिन किंग अजे के मंगेतर से नाराज क्यों है शायद इसे इंटरकास्ट शादी पसंद नहीं या फिर कोई और वजा होगी हमने वहाँ तो सबको अच्छे से समझा दिया कि ये कैफियत इलाज का साइड इफेक्ट है उसके बाद मैंने इंसानी रूहों पर लिखी सिग्मिन फ्राइंट की बुक का हिंदी ट्रांसलेशन पढ़ा और तब हमें सारी बात समझ में आ गई ये तो किसी फिल्म की कहानी जैसा लग रहा है फिल्मों की कहानी भी असली जिन्दगी से ही ली जाती है शिवानी देखो वो रखो रोकड़ा पूरी तरह से किंग बन चुका है बेचारा रखो उसे पता भी नहीं कि किंग की रूने उसके जिस्म पर कबजा कर लिया है तो साब जी अब हम क्या करें इस परिशानी का इलाज हमारे पास है बहुत प्रेथ चुडेल और बदरुहों की बुरी नजर से महफूज रखेगा याद रखना जय को एक हजार तपस्याओं का शिरवाद हासिल है इसलिए उसके उपर प्रभाव डालना इतना असान नहीं होगा रक्षा यंद्र जब तक ही आपके बेटे के शरीर पे रहेगा उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा सोते जागते इसे हर समय अपने शरीर पे बांध के रखना ये रक्षा कवच है इनकी कुंडली के मताबिक खत्रे के बाद इनकी शादी का वक्त आ चुका है इसलिए जल से जल इनकी शादी की तयारी कीजिए अरे कैसी बात कर रहे हो बाबा, हमें मुसीबत से बचाने आए हो, तु फिजुल की बाते क्यों कर रहे हो, इस मुश्किल गाड़ी में है, हम लड़की कहा तलाश करें लड़की तलाश करने की कोई जरूरत नहीं, वो यही मौजूद है कौन हो सकती है कौन है वो शीवान डॉक्टर साब आपका क्या खयाल है जी ये फैसला तो हमारी बेहन ही करेगी तुम्हारी क्या राए है आज हम बहुत खुश है भाई साब अब फॉरन सगाई की तयारियां शुरू कीजिए एक अरसे के बाद हमारी समेहल में इतनी सारी खुशी आई है खयाल रहे इस खुशी के मौके पर कोई कमी न रहे नकली किंग हमारे रास्ते में रुकावट बन रहा है उस नकली किंग से हम निपट लेंगे लेकिन किंग का भाया जे आज राती खत्म हो जाना चाहिए हो जाएगा बाबा हम उस लड़की पर भरोसा नहीं कर सकते हैं हुआ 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 है हादा सकते हुआ है हुआ है है कर दो दो दो, कर दो दो, कर दो दो, कर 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 दो, क लज कर दो बार! लज कर दो इंद कर दो कर कर दो! यह क्या हो रहा है अरे शरत बाबु क्या बात है आपने तो अकेले इन सब का बैट बजा दिया शरत के बाज़ों में इतना तम नहीं है इसका मतलब तुम रगू रोकडा फिर हमारे शरत बाबु हमारे आते ही खिसक लिया वो क्यों रहे हमें बेवकूफ बनाकर शिवानी की शादी उससे करने की सोच रहे थे अगर शिवानी की शादी तुमने हमसे नहीं करवाई तो आपका शरत इस दुनिया से टपक जाएगा अरे शिवानी उठो शिवानी जल्दी उठो क्या बात है भाईचान कितना अच्छा खाब देख रही थी अरे खाब छोड़ो और हकीकत की दुनिया में आओ यहां कितने जमेले हो रहे हैं ऐसा क्या हो गया रगु रोकड़ा यहां आ गया और उसके डर से शरत बाबू यहां से भाग गई तो बन क्या करेंगे हमें बाकियों से नहीं हमें सिर्फ शरत से मतलब है हम दुनों इसी वक्त यहां से निकल चलते हैं चलो चल्दी से त्यार हो जाओ जी अभी त्यार हो कराती हूँ यहां हमारी जान के लाले पड़े हैं और तुम्हें शादी रचा दिये सुनो बेटा अगर तुमने जल्द से जल्द कुछ नहीं किया तो दादू हमें सिंदा जला देंगे अब घूर ना छोड़ो जो तावीज बनवाया था वो है ना हाथ में अबाख सॉरी अजे क्यों आई हो यहां क्यों आई हो फिर से छोड़ो मैं चाफियो मारना चाहती हो हमारे भाई को गौन हो तुम सच बताओ, मताओ कौन हो छोड़ो बोलो एई भाइया, भाइया छोड़िये, आप पागल हो गए है छोड़ दो ये हमारे खांदान को मिटाने आई है मेरे भाई रे, किसके भाई हो आप, आप किंग नहीं हो, आप रघू रोकना हो, ये बात हमें पता है, नहीं, हम किंग है, किंग तो मर चुका है, हमने उसे मरवाया, आखेर क्यों, हमारे रास्ते से हटाने के लिए, जहां भी जाओ, जिधर भी जाओ, सब हमें किंग का भाई कहते थे, और उनकी वज़े से हमारी कोई भी पैचान नहीं रही, अगर हम जीते तो कहते, किंग की जीत हुई है, जहां भी जाए बस किंग, इसलिए हम किंग बनना चाहते थे, तो मरवा दिया उन है, अब आप ये सब पैसो के लिए कर रहे हैं, या फिर किंग की जगा हासिल करना च ए, आप लोग कौन हैं? आप जूट बोल रहे हो, ये किंग नहीं रगू रोकड़ा है, एक शकल के दो लोग हो सकते हैं, लेकिन इनके जैसा इंसान लाखों में एक है, किंग के बोडिगाड मुन्ना का असली नाम रगू रोकड़ा है, जो मेरा बेटा है, जब इने पता चला कि लोग इनका कतल करन चाहते हैं, तो बड़े भूपा की मदद लेकर रगू रोकड़ा यहां किंग बन कराया, ताकि कातिल का पता लगाया जा सके, जब पता चला कि कातिल तुम हो, तो किंग जीते जी जिन्दा लाश बन गया, सर जी, ये पूजा और कोई नहीं, रामदीन चाचा की बेटी है, जो इस महल में काम किया करते थे, आपके खिलाफ कुछ न कर पानी के वज़े से, भगत सेट ने पूजा को अपना मोहरा बना कर, अजय को अपने प्यार के जान में फसाने को कहा, चल बगा, भगत सेट ने म मुझे मारने को कहा था, पूचा, हमारे खांदान की इज़त बचाने के खातिर उस दिन, हम तुम्हारे बाबा के बारे में कुछ भी नहीं बता पाई थे, जब हम तुम्हारे घर उन से माफी मांगने के लिए पहुचे, तब तक बहुत देर हो चुकी थी, उस वक्त तुम हम ने तुम पर कोई एहसान नहीं किया, हमने तो बस अपना फर्ज अदा किया है, तुमें हमें मारने का हक था, यकिन करो इससे अजे का कोई वास्ता नहीं, अचे, बाबा ने हमें किंग बनाये लेकिन हमारे सर पर कोई ताज नहीं है, जिम्यदारियां है हमने तुम्हें बड़े भाई की तरह बिल्कुल नहीं पाला है, बाप की तरह पाला है हमें लगा हम तुम्हारी जरूरत पूरी कर रही है लेकिन पता नहीं था कि तुमारी जरूरत क्या है हमें पता था हमारी जान को खत्रा है और इसलिए मा कभी चैन से सो नहीं पाई भाई अगर सपने में भी उन्हें पता चल जाता कि वो खत्रा तुम पर आने वाला है तो उनका कलेजा भड़ जाता वो जीते जी मर जाती मर जाती भाई हमें माफ कर दीजे भाई कैसे माफ कर दे पगले तुमने कोई छोटी गलती नहीं किये बाबा, हमने आपसे किया वादा निभाया लेकिन हम सबको खुश नहीं रख सके उसे पूरा करने का एकी तरीका है कि हम यहां से दूर चले जाएं हमें माफ कर देना बाबा, माफ कर देना चलो निकल लगते हैं बेटा आपा घर छोड़के चली गए मामा जी अहां कोई तलाश करने की कोशिश न करें ये लो, दौलत के कागजाद जो तुम चाहते थे आज से इस महल के किंग तुम ही हो अपा जी भाई, उन्होंने आप तीनों से एक बात कहने के लिए कहा है अब तक चुपाबंदी आप पे लगी थी आपके मुसीबत के लिए नहीं बलकि मुसीबत से बचाने के लिए लगी थी आप तीनों उनकी नंदों का ख्याल अच्छी से रखे इसलिए ये सारी जैदाद आपके नाम कर गई हैं वो ऐसे क्यों देख रहे हैं आप लोग हैरान है कि मेरे जैसे बुलकड़ी सब कैसी याद रख सकता है मुझे काम की बाते हमेशा याद रहती है गलास तूटने की बात मैं भूल सकता हूँ लेकिन दिल तूटने की बात मैं नहीं भूल सकता पता नहीं शरत बाबू कहां गाइब हो गए हैं जल्दी से हमें उनसे मिलवा दीजिए अरे आप तो कुरियो सर्विस से भी फास्ट है शरत बाबू हाँ अरे भाईजान आप गुण मानी अरे यार आप बिना बताए कहां चले गए थी लबू ने मार मार के नानी याद दिला दी इसलिए नाना से मिलने गाउ गए थे आपकी बुझदिली ने आपको बचा लिया बुझदिली कैसी बुझदिली हम कैसे छोड़ कर जाने वाले केस कर देंगे उस पर हम किंग है गुड़ू पताए तुम जिन्दा क्यों हो ताकि भगत सेट की हर नापाक मनसुबे की खबर मिलती रहे सर सर वो सपना बिल्कुल फ्रॉड है सर उसका नाम सारी डीटेल सब जाली है फिर तुमने उसे अपनी कंपनी में अपॉइंट क्यों किया आपकी सिफारिश देखकर सर हमने ये ब्लैंक लेटर हेट दस्तखत करके अपने सेफ में रख दिये थे ताकि हम ना हो तो काम आ जाएं मतलब घर का ही कोई आप पे अमला बगत सिंग सेट ने करवाय था और जिस लड़की ने आप पे गोली चलाई उसे मानो जमीन खा गई या आस्मान निकल गया बगत सिंग सेट के पास आपके हर एक प्रग्राम की डिटेल्स है उत्रा अंचल ट्रिप की भी शायद कोई घर का बंदा ही उनके साथ मिला हुआ है तैंक्स गेटू मुन्ना हमारी बात ध्यान से सुन फिर हमने मुन्ना के साथ ये नाटक शुरू कर दिया गाड़ी के अंदर आके बैठ चाओ पलिस उमारा पीछा कर रही है देखो तुम्हें काम करना है कुछ दिनों के लिए इस महल में तुम्हें किंग बन कर रहना है वहाँ पता चला कि बाकी दो फूफाओं का हाद भी इस साज़िश में शामिल था हमारे भाई को जो भी चाहिए था उसे देने हम अपनी मौत का जुटा नाटक करके यहां पर चले है सर वोलगिड़ू क्या खबर है बगत सेट ने आपके भाई की गाड़ी में बॉम रखने को काया पिर तुमने क्या किया उनी की गाड़ी में फीट कर दिया सर बगत सेट गिड़ू, वो काम हो गया बगत सेट, हमने आपसे कहा था आपका हाथ हमारे खांदान पर उठा तो आप इस दुनिया से उड़ जाओगे असल में बात ये है कि अरे शिवानी तुम दो दिनों से शरत के लिए परिशानती इसलिए गुड न्यूज नहीं बताई कैसी गुड न्यूज वो क्या है ना कि हम मास्टर जी की बहन से बहुत प्यार करते हैं पता है फिर तो ये भी पता होगा कि उन्होंने हमारा इम्तिहान लिया था उस इम्तिहान में मास्टर जी ने पूरे नमबर दे कर पास कर दिया सच भाइजान इतना खुश मतो बिजदी से बचाने के लिए मैंने दिल पे पत्था रखकर इन्हें बड़ी मुश्किल से पास किया है हम बात कर रहे हैं ना मास्टर जी देखिए हम चाहते ही कि लगे हाथ हमारी भी शादी हो जाए यानी कि शिवानी की शादी रहु रोकडा के साथ यह तो अजब प्रेम कहानी हो गई भाई यह आप तो पेहन बजेगा दुला भाई आपको रखु रोकडा समझ रहे हमने कातर बताना ही चलेगा डॉक्टर साब हम इनकी शादी पहली मुबारक घड़ी में कर देंगे सुनो बिटा हम बहु के लिए गहने लेनी चा रहे हैं जी बहतर दुला भाई यह बेचारी तो आपको सच में केंग समझ रही है हाँ कितनी मासूब है ना एई शराद लेकिन इतना चिला क्यों रहे हैं आपको नहीं उसे कौन है नमस्ते सर्जे नमस्ते हम तो यहां दर्शन के लिए आए थे शराद जी कहिए सार तुम्हें नहीं मुझे बुला रहे है अपने दोस्त को भी शादी की दावत दे दो कुछ रखना पड़ेगा यह सब कैसे करें के लिए यह कोई बड़ी बात नहीं है बहुत बड़े चैंपियन है यह कोई चौथे किरदार में आ गया तो